नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? Traffic Engineering के दोस्तों इस सब्जेक्ट के अंदर आज पढ़ने वाले हैं हम ट्रैफिक साइंस के बारे में और साथ ही साथ में बात करेंगे दोस्तों ट्रैफिक आइलैंड्स के बारे में, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट आता है ट्रैफिक का रोटरी आइलैंड और रोटरी आइलैंड के डिजाइन के बारे में भी दोस्तों इस सेशन के अंदर हम बात करेंगे। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं Civil 101 पर, which is a part of Unacademy, और जैसा कि आप सभी को पता है Unacademy is India's largest online learning platform, जहां पर आप अपने ड्रीम एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, Unacademy की ऐप आज ही इंस्टॉल कर लेनी है। जैसे ही आप Unacademy की ऐप इंस्टॉल करेंगे तो आपको वहां पर बेसिक साइन अप का प्रोसेस जो है वो करना है। Unacademy की ऐप के ऊपर आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, आप Unacademy की जो फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं वो देख सकते हैं और साथ ही साथ में आप सब्सक्रिप्शन पर पढ़ सकते हैं। सब्सक्रिप्शन पर अगर आप पढ़ते हैं तो आपको मिलता है पर्सनल गाइडेंस, आप वहां पर टॉप एक्सपर्ट्स, टॉप एजुकेटर्स से पढ़ सकते हैं। आप वहां पर अपनी परफॉर्मेंस जो है उसको आप एनालाइज कर सकते हैं। आपको प्रॉपर स्टडी प्लानर जो है वो मिलता है आपकी क्लासेस के अकॉर्डिंग। वीकली टेस्ट होते हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, अनलिमिटेड एक्सेस है, आप कितने भी एजुकेटर्स की कोई भी कोर्सेज जो आप देख सकते हैं, अनलिमिटेड मटेरियल आप स्टडी कर सकते हैं वहां पर, अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम, जितने ड्यूरेशन का आपके पास सब्सक्रिप्शन है उतने ड्यूरेशन के अंदर एक्सपर्ट गाइडलाइंस आपको मिलेगी। यहाँ पर स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं, किस दिन कौन सी क्लास होनी है, किस टाइम पे होनी है, वो आपको वहां पर मिलता है। इसके लिए आपको Unacademy की ऐप के ऊपर सबसे पहले अपना गोल सेलेक्ट करना होता है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। वो गोल सेलेक्ट करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि आप सब्सक्रिप्शन पर पढ़ना चाहते हैं या स्पेशल क्लासेस देखना चाहते हैं। स्पेशल क्लासेस देखना है तो इनवाइट कोड पूछेगा आपसे, वो आप संदीप डबल वन यूज कर सकते हैं। और अगर, अगर सब्सक्रिप्शन पर पढ़ेंगे अगर आप, तो आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करते हैं, ड्यूरेशन सेलेक्ट करते हैं। ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद आपसे वहां पर रेफरल कोड का ऑप्शन जो होता है उसके अंदर आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन, जिससे आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट द कैटेगरी, आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास देख सकते हैं। सो, चलते हैं आगे। आज के स्केड्यूल की अगर हम बात करें तो आज का हमारा स्केड्यूल जो है शाम को छह बजे एस्टिमेशन, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन हम पढ़ेंगे Unacademy की स्पेशल क्लास के अंदर। इसके अंदर थ्योरी वाला पोर्शन होगा, वैल्यूएशन का कुछ पोर्शन जो है वो बचा हुआ है वो उसके अंदर हो जाएगा। और ये पढ़ने के बाद हम अब तक जो भी हमारे हुआ है एस्टिमेशन के अंदर उसके एमसीक्यूज करेंगे। नाइन थर्टी पीएम पर हमारा civil engineering का प्रैक्टिस सेशन होगा, जिसके अंदर मिक्स्ड क्वेश्चंस जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे अलग-अलग सब्जेक्ट से, अलग-अलग एग्जाम में आए हुए, चाहे SSC के हो, ESE के हो, GATE के क्वेश्चंस हो, एक कॉम्बिनेशन होगा सब एग्जाम्स का।
चलिए लेट अस बिगिन। बात कर रहे थे दोस्तों ट्रैफिक कंट्रोल एंड रेगुलेशन की, और हमने इसके अंदर बात की थी पैसिव कंट्रोल कौन सा होता है, एक्टिव कंट्रोल, पार्शियल कंट्रोल, इनकी हमने बात की थी। और अब बात करते हैं हम दोस्तों ट्रैफिक कंट्रोल डिवाइसेस जो है वो क्या क्या है, कैसे हम उनका इस्तेमाल करते हैं। पहले है ट्रैफिक साइंस। साइन जो आपको देखने को मिलते हैं, जैसे आप कहते हैं कि स्पीड लिमिट से रिलेटेड साइन है, ओवरटर्न आपका, आपको ओवरटेक नहीं करना है, नो ओवरटेकिंग, या फिर आपको यू टर्न नहीं लेना है, नो हॉर्न, कोई भी साइंस की फॉर्म में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये आपके ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं। ट्रैफिक सिग्नल्स की बात करें तो आप रोड के ऊपर जब जाते हैं, इंटरसेक्शंस के ऊपर आपको दिखाई देते हैं कि अब आपको यहाँ पर रेड दिखता है तो आपको स्टॉप करना है, ग्रीन दिखता है तो मूव करना है। ट्रैफिक सिग्नल्स की बात करेंगे, ये आपके ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं। उसके बाद आते हैं दोस्तों ट्रैफिक आइलैंड्स के ऊपर। ट्रैफिक आइलैंड्स या फिर जो आप ये कह लीजिए कि रोड के ऊपर जो आपको ऐसा पोर्शन दिखता है जिसके ऊपर आप व्हीकल को ड्राइव नहीं कर सकते, तो सर्किल जो आपको दिखते हैं जिन्हें हम रोटरी कह देते हैं, तो वो भी तो आपके ट्रैफिक को क्या कर रहे हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, रेगुलेट कर रहे हैं, चैनलाइज कर रहे हैं कि आपको किस तरफ से मूव करना है एक दिशा से दूसरी दिशा में जाने के लिए। तो इन डिवाइसेस का हम इस्तेमाल कर सकते हैं ट्रैफिक को कंट्रोल करने और रेगुलेट करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, ट्रैफिक साइंस पे आते हैं। तो साइन किस किस प्रकार के हो सकते हैं, रेगुलेशन वाले साइन हो सकते हैं, रेगुलेटरी आपको वार्न करने वाले या डेंजर साइन जो है वो हो सकते हैं, डेंजर या वार्निंग साइंस हो सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास होते हैं इंफॉर्मेशन, जो आपको जानकारी प्रोवाइड करते हैं, ऐसे साइन हो सकते हैं। रेगुलेटरी, डेंजर या वार्निंग साइन, तीसरा इंफॉर्मेशन साइन। तो ट्रैफिक साइन कितने टाइप के होते हैं, तीन प्रकार से हम इनको डिवाइड कर देते हैं, रेगुलेटरी, डेंजर या फिर इंफॉर्मेशन वाले साइन। और ये क्या-क्या होते हैं इनके बारे में बात करते हैं। पहले आते हैं रेगुलेटरी साइन, और रेगुलेटरी के अंदर भी दो टाइप्स होते हैं इसके, जिनमें पहला होता है प्रोहिबिट करने वाले, जैसे बोलते हैं कि स्मोकिंग इज प्रोहिबिटेड, रोड के ऊपर नहीं लिखा होता इन जनरल अगर हम बात करें तो, तो स्मोकिंग जो है वो निषेध कर दिया जाता है, मना है। अब इसी तरीके से यहां पर प्रोहिबिट कर रहे हैं हम। प्रोहिबिटरी साइन जो होते हैं वो सर्कुलर इन शेप होते हैं, जिनके अंदर आपको देखने को मिलता है जैसे कि कोई यू टर्न नहीं लेना, no U turn, right turn नहीं ले सकते आप वहां पर, आप वॉक नहीं कर सकते, या जो ये इस तरीके के साइन जिसमें आपको मना कर दिया जाता है किसी चीज के लिए, प्रोहिबिट कर दिया जाता है, टू व्हीलर्स अलाउड नहीं है इस highway के ऊपर, तो ऐसे जो साइंस होते हैं वो कौन से हैं, prohibitory sign, circular in shape होते हैं। स्टैंडर्ड साइज होता है इनका 0.6 मीटर डायामीटर, और अगर रिड्यूस साइज, छोटे साइज में अगर इनको यूज करना है हमें तो 0.4 मीटर हम यूज करते हैं। ये साइन जो है इनका रेड कलर के अंदर ये साइंस होते हैं, आप यहां पर देख सकते हैं। अगर क्लियरली नहीं विजिबल है तो थोड़ा इनको हम जूम इन कर देते हैं।
आपको दिखाई दे रहे हैं ये प्रोहिबिटरी साइन, ये प्रोहिबिटरी साइन आ जाते हैं आपके पास, रेड इन कलर होते हैं। इनके अंदर अगर हम बात करें बैकग्राउंड की, अब साइन आपको कौन से साइन को देखना है, जैसे ये सर्कुलर बना के और फिर क्रॉस लगा दिया तो इसकी बात हो रही है यहां पर। जैसे ये है कि no U turn, no left turn, ये आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। तो बैक इसका these signs have red sign, red sign होता है इनका। बैकग्राउंड कलर जो है वो व्हाइट होता है, किसके लिए? स्पीड कंट्रोल के लिए। अगर स्पीड आप बता रहे हैं जैसे 120 किलोमीटर पर आवर से ज्यादा नहीं ड्राइव कर सकते आप, तो बैकग्राउंड कलर इसका क्या होता है? व्हाइट होता है। टेक्स्ट जो लिखा होता है वो किसमें लिखा होगा? ब्लैक में। ब्लू फॉर डायरेक्शन कंट्रोल, अगर डायरेक्शन बताना आपको स्ट्रेट जाए, लेफ्ट टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, वहां से घूमना है आपको, तो इनके लिए बैकग्राउंड कलर क्या आ जाता है? ब्लू आ जाता है। और लिखा किसमें होता है या जो बना होता है सिंबल वो व्हाइट में बना होता है। तो symbols are black in colour for prohibitory sign. Prohibitory sign की अगर हम बात करें, जो प्रोहिबिट कर दिया गया नो लेफ्ट टर्न, तो ये सिंबल जो बनाया गया ये किसके अंदर बनाया गया? ब्लैक में in colour for prohibitory sign and white in colour for direction. Direction की अगर हम बात करें तो डायरेक्शन वालों के केस में व्हाइट कलर से सिंबल बनाया हुआ होगा। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, इनका साइन जो होता है रेड होता है, जैसे आपको ये दिखाई दे रहा है। प्रोहिबिट करना मतलब मना करना, आपने मना कर दिया, ऐसे क्रॉस लगा दिया, तो किससे लगाया? रेड कलर से आपने लगा दिया। फिर इनका बैकग्राउंड जो आपको दिखाई दे रहा है वो व्हाइट दिखाई दे रहा है, और जो सिंबल बनाया है कि लेफ्ट टर्न नहीं लेना, ये वाला जो सिंबल बना दिया वो किसके अंदर आ रहा है? ब्लैक में। और अगर डायरेक्शन प्रोवाइड करनी है तो डायरेक्शन वाले के केस में सिंबल जो है वो व्हाइट रहेगा, बैकग्राउंड जो है वो ब्लू कलर से आपको यहां पर दिखाई पड़ रहा है। ये होते हैं आपके रेगुलेशन वाले, रेगुलेट कर रहे हैं आप किसी चीज को, तो रेगुलेशन के अंदर प्रोहिबिट करने वाले साइन। अब उसके बाद नेक्स्ट आते हैं आपके पास मैंडेटरी साइन। मैंडेटरी साइन का मतलब जैसे कि आते हैं आपके पास स्टॉप साइन, रुकना है आपको, तो ऑक्टागन होता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा भी गया है कि स्टॉप साइन जो है वो कैसा होता है। ऑक्टागन होता है, व्हाइट बॉर्डर्स होती है इसकी, जो आपको यहाँ पर क्लियरली दिख रही है, रेड कलर के अंदर ये होता है और अंदर व्हाइट से लिखा होता है। तो रेड बैकग्राउंड होता है और इसके अंदर मैसेज जो है वो कैसा लिखा होता है? स्टॉप का लिखा होता है। नेक्स्ट आता है गिव वे। गिव वे आपने सुना होगा, ईल्ड आपने शायद ना सुना हो, बात एक ही है इनकी। तो गिव वे या फिर ईल्ड, जहां पर भी आप ऐसे इंटरसेक्शन पर जाते हैं जहां पर एक रोड दूसरे रोड से मिल रही होती है या वहां पर मर्ज हो रही होती है, डाइवर्ज हो रही होती है, दो रोड्स का इंटरसेक्शन हो रहा है जहां पर, और वहां पर अगर ट्रैफिक सिग्नल नहीं प्रोवाइडेड है तो वहां पर ऐसा साइन आपको देखने को मिलता है, गिव वे या फिर यील्ड का साइन देखने को मिलता है। उसका अर्थ ये होता है कि यहां पर दूसरी रोड का ट्रैफिक भी है, तो आप सावधानी पूर्वक उन्हें भी आने या जाने दें। They are used on intersection where stop is not necessary at all times. रुकना जरूरी नहीं है, सिग्नल वहां पर अगर नहीं लगा हुआ है। Red border, white background, triangle pointing towards downward.
हाँ जी, थैंक यू दोस्त, ऑल द बेस्ट। चलिए, तो ये समझ में आ गए होंगे आई होप आपको कि हम ट्रैफिक साइंस की बात कर रहे हैं, पढ़ क्या रहे हैं, ट्रैफिक को कैसे कंट्रोल किया जाए, क्या क्या डिवाइसेस का यूज कर सकते हैं। उन डिवाइसेस में से सबसे पहला, सबसे पहला है कि ट्रैफिक के साइंस को यूज कर सकते हैं, जिनमें प्रोहिबिटरी आए और मैंडेटरी साइन आए। मैंडेटरी के अंदर स्टॉप और गिव वे या फिर यील्ड साइन आ गया। फिर आते हैं आपके पास डेंजर या फिर वार्निंग साइंस। डेंजर या वार्निंग साइन की अगर हम बात करें, जो आपको ये बताते हैं कि नैरो ब्रिज अहेड, आप चल रहे हैं एक स्ट्रेट रोड के ऊपर, अच्छी खासी स्पीड से जा रहे थे, लेकिन आपको साइड में एक साइन दिखाई देता है जिस पे ये लिखा हुआ है कि आगे जाके एक नैरो ब्रिज आने वाला है, तो आप अपनी स्पीड जो है उसको रिड्यूस कर देंगे, आप अलर्ट रहेंगे कि ब्रिज आ रहा है तो ऑब्वियसली हो सकता है कोई कैनाल जा रही हो वहाँ से, तो आप ध्यानपूर्वक चलेंगे। तो ये आपको डेंजर या वार्निंग आपको दे रहे हैं। देखिए, डेंजर या वार्निंग साइन आपको समझ में आते हैं यहाँ पर। और इसके अंदर कुछ और एग्जांपल्स क्या-क्या आ सकते हैं। एक राइट हैंड कर्व आने वाला है आगे जाके, लेफ्ट हैंड कर्व आने वाला है, एकदम से शार्प यू टर्न, यू टर्न आएगा, या फिर राइट हेयर पिन बेंड आएगा यहाँ पर, लेफ्ट हैंड पिन बेंड आएगा, राइट रिवर्स बेंड है। इस तरीके के कुछ कुछ एग्जाम्पल आपने अक्सर जो देखे होंगे, कुछ कॉमन वाले, उनकी हम बात करते हैं जो आपको जनरली दिखते ही हैं। स्टीप ग्रेडियंट, ऊपर जाना है, स्टीप आगे का ऊपर की तरफ ग्रेडियंट है या नीचे जाने वाला ग्रेडियंट, ये आपने देखा होगा। आपने देखा होगा कि नैरो रोड अहेड या फिर आगे कोई ब्रिज आ रहा है, इसका आपने देखा होगा। थोड़ा सा मैं इनको जूम इन कर देता हूं, जिनमें आपने कुछ कॉमन, जैसे नैरो ब्रिज आगे, ये आपने देखा होगा। क्रॉस रोड है आगे, मैन एट वर्क, ये तो बहुत जगह आप देखते हैं मैन एट वर्क है। स्कूल अहेड, ये भी आपने देखा है। पेडेस्ट्रियन क्रॉस कर रहे हैं, ये भी आपने देखा है। तो ये तो अक्सर ऐसे हैं जो हम कहीं भी अगर ट्रेवल कर रहे होते हैं तो हमें कहीं ना कहीं दिख ही जाते हैं। ये आपके पास आता है गैप इन मीडियन का। गैप इन मीडियन का मतलब आगे जाके डिवाइडर जो आपका है उसके अंदर कट है, जहां से आप यू टर्न ले सकते हैं। तो ऐसे कुछ साइंस जो आपको वार्न कर देते हैं पहले ही आने वाले डेंजर के बारे में, तो इन्हें हम कहते हैं कि डेंजर या वार्निंग साइन। अब इक्विलेटरल साइन जो है उसका इस्तेमाल करते हैं और ऊपर की तरफ पॉइंट करता है, triangle pointing towards upward. Border इसकी रेड होती है, व्हाइट बैकग्राउंड होता है, और जो सिंबल बना होता है अंदर, बॉर्डर इसकी रेड होती है, बैकग्राउंड व्हाइट होता है, और अंदर जो सिंबल बना होता है वो किससे होता है, ब्लैक कलर से होता है। ये डेंजर या फिर वार्निंग के साइन होते हैं। देन कम्स इंफॉर्मेटिव साइन, जो आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कि कौन से highway के ऊपर आप चल रहे हैं, आगे पेट्रोल पंप है, हॉस्पिटल है या टोल बूथ आने वाला है, जो जानकारियां देते हैं ये आपके कौन से होते हैं, इंफॉर्मेशन साइंस होते हैं। They are written black letters on yellow background. Yellow background पे ब्लैक लेटर से लिखा होता है, जैसे आपको कौन से नेशनल highway पे आप चल रहे हैं उस पर मेंशन्ड होता है। They are colour coded as white letters with green background, जैसे टोल बूथ का आपका एग्जाम्पल है। ओवरऑल देख सकते हैं आप रेगुलेशन, वार्निंग, इंफॉर्मेशन। फिर आती है बात दोस्तों रोड मार्किंग्स की। रोड मार्किंग आपको क्या-क्या काम करती है। रोड मार्किंग की बात करें तो लेन्स के बारे में हमें पता लगता है कि कौन सी लेन में हम चल रहे हैं। रोड मार्किंग से हमें ये पता लगता है कि आगे कोई ट्रैफिक सिग्नल है तो उस पर कहाँ तक आपकी लाइन है, कहाँ तक आपको क्रॉस नहीं करना है किस लाइन को। कोई साइकिलिंग लेन है उसके लिए स्पेसिफाइड वहाँ पर मार्किंग आपको देखने को मिलती है। और रात को अगर आप ड्राइव कर रहे होते हैं आपको क्लियरली विजिबिलिटी मेंटेन्ड रहे। कई बार ऐसा होता है कि रात को ट्रैवल करते वक्त सामने से आने वाले व्हीकल्स की लाइट जो होती है उसका ग्लेयर आंखों में गिरने लग जाता है, तो एकदम से व्हीकल निकला तो हम रोड के ऊपर बने रहें। जब हम हाई स्पीड से चल रहे हैं उसके ऊपर बने रहे तो रोड के किनारों किनारों पे भी जो मार्किंग्स बनी होती हैं वो हेल्प करती हैं गाइड करने के लिए कि हाँ रोड कहाँ तक है, क्योंकि वो विजिबल रह जाती है, वो फिर भी हमें दिख जाती है। तो रोड मार्किंग्स के ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है रोल रहते हैं यहाँ पर। They are very important to ensure the safe, smooth and harmonious flow of traffic. Various types of road markings like longitudinal, जो लेंथ की डायरेक्शन में आप बना रहे हैं, ट्रांसवर्स डायरेक्शन में बना रहे हैं, ऑब्जेक्ट मार्किंग आप बना रहे हैं, साइकिलिंग लेन आप इसके बारे में बता रहे हैं यहाँ पर। तो ये रोड मार्किंग्स जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। अब बात आती है कि नेक्स्ट जो ट्रैफिक डिवाइस है उसे हम कहते हैं गिव वे। का मतलब है कि आप जा रहे थे यहाँ पर, एक और रोड जो है यहाँ पर मर्ज हो रही थी, यहाँ पर गिव वे का साइन लगा देंगे कि यहाँ ज़रूरी नहीं है कि आप रुके, आप इधर से आ रहे थे तो ज़रूरी नहीं है रुको और फिर इनके बाद इनको निकलने दो, लेकिन ध्यान रखो कि अगर इधर से कोई व्हीकल आ रहे हैं तो उनको ध्यानपूर्वक उस रोड के ऊपर मर्ज होने दो या फिर यहाँ से जा रहे हैं तो निकलने दो। ट्रैफिक आइलैंड्स की बात कर रहे हैं। ट्रैफिक आइलैंड जो है रोड के बीच में कुछ ऐसा पोर्शन आप बना देते हैं जिसके ऊपर व्हीकल नहीं ड्राइव कर सकता।
वो आइलैंड जो है वो आपको रास्ता प्रोवाइड करेगा, चैनलाइज कर देगा आपको कि हाँ इधर से जाना है, इधर से जाना है। जैसे कि एक कॉमन सा एग्जांपल हम अक्सर देखते ही होते हैं कि जब आप किसी ट्रैफिक सिग्नल पे जा रहे होते हैं, कोई इंटरसेक्शन है रोड का, तो आपने ऐसा अक्सर देखा होगा कि यहाँ पर एक अलग से रोड निकाल दी जाती है ऐसे कि जिन जिन व्हीकल को लेफ्ट टर्न लेना है वो यहीं से ले लो, तो एक आइलैंड यहाँ बन जाता है। तो ये आइलैंड्स चैनलाइज करने का काम कर रहे हैं कि व्हीकल जो है उनको गाइड कर रहे हैं कि इधर से आप ऐसे यहां से निकल सकते हैं। An island is defined area between traffic lanes for control of vehicle movement. Within an intersection, a median or an outer separation is considered to be an island. एक इंटरसेक्शन के अंदर कोई मीडियन है वो भी एक आइलैंड हो सकती है। यहाँ पर ट्रैफिक आइलैंड्स को हम अलग अलग टाइप से डिवाइड कर देते हैं। डिविजनल हो सकते हैं, चैनलाइज्ड हो सकते हैं, पेडेस्ट्रियन लोडिंग, पेडेस्ट्रियन जिनके ऊपर जाएंगे वो हो सकते हैं, या रोटरी हो सकते हैं। डिविजनल आइलैंड की बात करें तो जैसा ये वाला एग्जांपल है, आपके पास कोई रोड थी वो यहाँ से आ रहा है, तो इधर से ट्रैफिक को हमने इधर डिवाइड कर दिया, इधर से जाने वाला ट्रैफिक इधर डिवाइड कर दिया। इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। हमारी अक्सर आदत होती है कि रोड के ऊपर अगर आपके पास अगर ये आइलैंड्स ना बनाए जाएं तो हम क्या कर देते हैं, ये आपके पास रोड थी, एक कॉमन सा एग्जांपल ही ले लीजिए जो सबसे बेस्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर आप रेलवे ट्रैक पे जा रहे थे, रेलवे ट्रैक को अगर आप क्रॉस कर रहे हैं, ये रेलवे ट्रैक था यहां से, ठीक है, और यहां पर रास्ता जो है वो बैरियर से रोक दिया गया क्योंकि ट्रेन आने वाली थी। जब इसको रोक देते हैं और अगर यहां पर मान लीजिए कि कोई ट्रैफिक आइलैंड नहीं है, तो पहला व्हीकल आके यहाँ रुकेगा, दूसरा यहाँ रुकेगा, तीसरा यहाँ रुकेगा, यहाँ तक ठीक है, अच्छे बच्चे बने रहेंगे सब। उसके बाद क्या करेंगे, आगे चलो, यहाँ आ जाएंगे, यहाँ आ जाएंगे, यहाँ आ जाएंगे, यहाँ आ जाएंगे, तो ये पूरा ऑक्यूपाई करना ही शुरू कर देंगे। अब सोचेंगे ही नहीं कि सामने से जो व्हीकल आएंगे वो भी तो, उन्हें भी तो निकलना होगा, वो भी एक्यूमुलेट होंगे, और सामने वाले कौन सा कोई अलग है, वो भी हमारे भाई बंधु ही है, वो भी यहाँ पर एकदम पूरी कतार बना के खड़े हो जाएंगे। तो प्रॉपरली ट्रैफिक को हम चैनलाइज कर पाए कि हाँ जो लेफ्ट लेन वाले हैं जिसमें आए वो उसी के अंदर रहे, जो सामने से आने वाले हैं वो इधर ही रहे। तो इस तरीके से हम उनको ट्रैफिक को डिवाइड करने के लिए अलग अलग यहाँ पर आइलैंड्स बना देंगे। इधर वाला ट्रैफिक इधर ही रहेगा, इधर वाला जो है वो इस तरफ रहेगा, ये स्मूथली मूव कर पाए। तो ये डिविजनल आइलैंड जो है हम बना देते हैं। एक आपके पास आते हैं, ये तो डिवाइड कर रहे हैं हम यहाँ पर, डिविजनल आइलैंड बन गए। एक हो सकता है हमारे पास चैनलाइज्ड वाले, चैनलाइज करने वाले, जैसे इधर से जो व्हीकल आया वो चैनलाइज होता हुआ इस तरफ चला जाए, तो ये चैनलाइज्ड वाले आइलैंड हो गए हमारे पास। These are design to control and direct traffic movement usually at turns. Turning के ऊपर जो होते हैं वो चैनलाइज वाले होते हैं। पेडेस्ट्रियन को क्रॉस करने में जो मदद करते हैं पेडेस्ट्रियन लोडिंग आइलैंड्स होते हैं। They are provided to serve as safety zones for the aid and protection of person on foot. जो रोड के ऊपर या रोड के किनारे के ऊपर है उनके लिए जो आइलैंड्स बनाए जाते हैं वो उसके ऊपर रुक जाएंगे, या जब क्रॉस कर रहे हैं रोड को तो सेफली वो कर पाए, इसके लिए पेडेस्ट्रियन लोडिंग आइलैंड्स जो है वो हम प्रोवाइड करते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं सबसे important rotary island. Rotary island, बहुत सारे मित्र जो है हम पहली बार ये नाम सुनते हैं, उससे पहले हमारे लिए क्या होता है, चौक होते हैं ये, भगत सिंह चौक, फलाना चौक, तो ऐसे नाम रख रखे होते हैं हमने अच्छे अच्छे। और इंजीनियरिंग की डेफिनेशन में बात करें तो इन्हें हम रोटरी आइलैंड्स कहते हैं। ये रोटरी आइलैंड होते हैं जिनके अराउंड जो है सर्किल बोलते हैं हम, चौक बोल देते हैं हम। तो इनके अराउंड जो है मूवमेंट करके आप डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर किसी व्हीकल को रुकने की ज़रूरत थोड़ी ना होती है। जब भी हम किसी सर्किल को क्रॉस करते हैं तो हम जाते हैं, ऐसे घूम रहे हैं, इधर जाना है तो इधर चले जाते हैं, सीधे जाना है तो सीधे चले जाते हैं, लेफ्ट जाना है तो लेफ्ट चले जाते हैं। इनमें व्हीकल को रुकने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ इसके अराउंड मूवमेंट करके इजीली ट्रैफिक जो है वो एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन में जा सकता है। एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है एज कंपेयर टू कि आप सीधा एक कोई इंटरसेक्शन जिसके ऊपर कोई कंट्रोल ही नहीं है वो बना दें। तो ऐसे केस में एक्सीडेंट्स की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है as compare to these islands. तो इनके अंदर हम ट्रैफिक को चैनलाइज कर रहे हैं, उसके अराउंड घुमा रहे हैं और जिसे जिस डायरेक्शन में मूव करना है हम आसानी प्रदान कर रहे हैं कि वो इजीली वहां पर मूव कर जाए। रोटरी आइलैंड, रोटरी इंटरसेक्शन और roundabouts are special forms of at grade intersection. At grade, grade का मतलब आपको अब तक समझ आ जाना चाहिए। ग्रेड का मतलब बात कर रहे हैं हम लेवल से बात कर रहे हैं कि सेम लेवल के ऊपर है, ऊपर नीचे है, एक रोड ऊपर चल रही थी दूसरी उसको नीचे, तो फ्लाईओवर जैसे होता है, तो वो ग्रेड के अकॉर्डिंग, लेवल के अकॉर्डिंग उनको क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है ट्रैफिक को। ये सेम लेवल पर ये दोनों जो रोड आ रही थी, एक ये वाली रोड एक ये वाली रोड, ये दोनों रोड जो है सेम लेवल के ऊपर है, एट सेम ग्रेड है ये, तो एट ग्रेड का इंटरसेक्शन है, सेम लेवल के ऊपर जो इंटरसेक्शन आ रहा है, इसका ये एक एग्जाम्पल है रोटरी आइलैंड। इसके ऊपर दो या दो से ज्यादा रोड्स भी हो सकते हैं, इंटरसेक्ट कर सकते हैं, या यूं कह लीजिए कि एक रास्ता ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, चार या उससे ज्यादा भी हो सकते हैं एक रोटरी आइलैंड के ऊपर। जब आप गूगल मैप्स यूज करते हैं तो गूगल मैप्स में वो कभी भी आपको ऐसे नहीं बोलता है रोटरी आइलैंड, जब भी कोई आता है तो वो आपको ये नहीं कहता, वो एक टर्म यूज करते हैं at the roundabout take the first exit. अगर आप यहां से आ रहे होते हैं, आप अपनी गाड़ी में बैठे हैं और आप ड्राइव कर रहे थे, आपको अगर इस डायरेक्शन में जाना था, यहाँ आपका दोस्त आपका वेट कर रहा है, उससे मिलने जा रहे थे आप, तो आप क्या कर रहे हैं, आप अगर यहाँ पर पहुंचेंगे तो मैप में आपको वो डायरेक्शन नेविगेट करते हैं, वो कहते हैं कि at the roundabout take the first exit. तो जैसे ही आप यहां से आए तो फर्स्ट एग्जिट का मतलब ये वाली हो गई, तो यहां से एग्जिट कर जाओ। फिर उसके बाद वो क्या बोलते हैं कि at the roundabout take second exit. अगर आपको इस दोस्त से मिलना कैंसिल हो गया, इसने पिज्जा नहीं खिलाया, ये वाला खिला रहा था, तो आपने कहा यहाँ नहीं, यहाँ जाएंगे, तो आप क्या कहेंगे, यहाँ के लिए नेविगेट करो। तो यहाँ पे आके आपको कहा जाएगा at the roundabout take the second exit. तो ये फर्स्ट एग्जिट हो गई, ये सेकंड वाली एग्जिट हो गई, घूम के आना है, ये थर्ड एग्जिट हो गई, एंड सो ऑन। तो ऐसा आप अक्सर सुनते हैं ये टर्म्स, तो राउंड अबाउट बोल देते हैं हम इसको, या फिर रोटरी आइलैंड बोल देते हैं, और लोकल लैंग्वेज के अंदर हम इसको चौक, सर्किल, जो आपका मन करता है वैसे आप टर्म्स यूज कर लेते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं। इस रोटरी आइलैंड के अंदर the traffic operation at rotary, क्या क्या ट्रैफिक ऑपरेशन हो सकते हैं। पहला ट्रैफिक ऑपरेशन हो सकता है कि आप इधर से आ रहे थे और यहाँ पे आके आप डाइवर्ज करते हैं, यहाँ से आके आप क्या कर रहे हैं, डाइवर्ज कर रहे हैं। डाइवर्ज करने का मतलब अलग-अलग डायरेक्शन में जा रहे हैं, सेपरेट कर जाना, डाइवर्ज कर जाना। So it is a traffic operation when the vehicles moving in one direction is separated into different streams according to their destination. आप यहाँ से इधर आए, अब यहाँ से आने पर आपके पास चॉइस है कि आप इधर जाएं और आप इधर जाएं, दो आपके पास है, आप डाइवर्ज कर रहे हैं, तो एक ऑपरेशन जो हो सकता है वो डाइवर्जिंग का ऑपरेशन होगा जब आप किसी रोटरी के ऊपर आ रहे हैं। दूसरा होगा मर्जिंग का, आप यहां से आ रहे थे, इधर से भी ट्रैफिक आ रहा था, तो ये यहां पे आके क्या हो रहा है, मर्ज हो रहा है। तो डाइवर्ज करना, मर्ज करना, दो ऑपरेशन तो ट्रैफिक के ही हो गए। तीसरा ऑपरेशन क्या होता है, वीविंग होता है। वीविंग का मतलब क्या होता है, बचपन में हमारी दादी माँ, नानी माँ ये सब क्या करती थी हमारे लिए, कॉटन जो है, सॉरी वुलन की जो भी ड्रेसेस होती हैं वो वीव करती थी, बुनती थी। बुनने का मतलब समझते हैं आप कि जो थ्रेड्स है उनको एक दूसरे के ऊपर से ऊपर नीचे से निकाल देना, वीव कर देना, वहां पर बुनना उनको। तो वैसे यहाँ पर एक्शन होता है वीविंग का, एक ट्रैफिक जो है वो दूसरे के थ्रू जो है वो वीव करता हुआ जा रहा है यहाँ पर, कि आप यहाँ से जा रहे थे ऐसे इस डायरेक्शन में, इधर से जो ट्रैफिक आ रहा था वो अगर ऐसा गया तो आप क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को वीव कर रहे हैं, वीविंग का एक्शन हो रहा है, वीव करना यहाँ पर। तो वीविंग का मतलब क्या है कि weaving is the combined movement of both merging and diverging movement. यहां से आके तो मर्ज कर रहे हैं और फिर यहां पे डाइवर्ज कर गए, तो मर्जिंग, मर्ज भी हो रहे हैं और डाइवर्ज भी हो रहे हैं, एक दूसरे से दूर भी जा रहे हैं। मर्ज करना और डाइवर्ज, मर्ज मतलब मिल गए आपस में, डाइवर्ज करना मतलब फिर से सेपरेट हो गए, अलग अलग हो गए यहाँ पर। तो पहला ऑपरेशन हो सकता है डाइवर्ज करने का, जैसा कि हमने ये देखा कि यहां से आके ट्रैफिक डाइवर्ज कर गया, इधर जाना है या इधर जाना है। दूसरा ऑपरेशन हो सकता है मर्जिंग का, कि व्हीकल यहां से आ रहे थे यहां आके मर्ज हो रहे हैं। तीसरा हो सकता है वीविंग का, कि वीव कर रहे हैं, पहले मर्ज कर रहे थे फिर उसके बाद आगे जाके डाइवर्ज कर गए यहां पर। ठीक है, ये हमारे पास रोटरी आइलैंड के अंदर अलग-अलग ट्रैफिक ऑपरेशंस हैं जो होते हैं। ऑब्जेक्टिव में अगर देखें रेलवे जैसे एग्जाम की अगर हम बात करें तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछ सकता है, how many traffic operations are there at rotary. तो उस टाइम समझ नहीं आएगा, पता नहीं कितने ऑपरेशन और कौन से ऑपरेशन की बात हो रही है, जबकि है बहुत ही सिंपल सी चीज़ कि ट्रैफिक जब अगर रोटरी के ऊपर जाता है तो वहाँ पर डाइवर्ज भी करता है, वहाँ पर मर्ज भी करता है, वीव भी करता है। तो ये तीन टाइप्स है बस इसके। अब बात आती है यहाँ पर कि क्या-क्या गाइडलाइंस होती है, रोटरी कब बनाना है या फिर रोटरी की ज़रूरत क्यों पड़ती है, उस टाइम पे आते हैं अगर हम, तो सबसे ज़्यादा ये सूटेबल कब होते हैं, जब They are suitable कब होता है? When the traffic entering from all the four approaches are relatively equal. सभी तरफ से आने वाला ट्रैफिक जब लगभग बराबर होता है तब हम कहते हैं कि वो रोटरी वहां पर हम बना सकते हैं। एक और बात, a total volume of about 3000 vehicles per hour can be considered as upper limit, 500 vehicles per hour lower limit. Objective के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछ सकता है which out of the following are true, या फिर upper limit of rotary is down और lower limit for rotary design is. तो वो आपके पास लिमिट जो आती है वो आती है 500 से 3000 व्हीकल पर आवर। ये ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रोटरी इंटरसेक्शन अगर आप डिजाइन कर रहे हैं तो उसके लिए अपर लिमिट लोअर लिमिट क्या है, 500 से 3000 vehicle per hour. Next point, a rotary is very beneficial when the proportion of right turning traffic is more than 30%. <coughs> Excuse me. Right turning traffic यहां से आए और राइट की तरफ अगर आप टर्न कर जाते हैं तो ये राइट टर्निंग ट्रैफिक जो है अगर 30% से ज्यादा है तो रोटरी जो है वो बहुत ज्यादा बेनिफिशियल साबित होता है। Next, rotaries are suitable when there are more than 4 approaches और if there is no separate lanes available for right turning traffic. Rotary तब ज्यादा हेल्पफुल है जब 1 2 3 4, 4 या 4 से ज्यादा अप्रोच हो, ज्यादा रोड्स हो, इस डायरेक्शन में भी जाना है आपको, इस डायरेक्शन में भी, यहाँ भी मान लीजिए एक रोड और बनती अगर, यहाँ भी जाना होता, यहाँ भी जाना होता। अक्सर आप ऐसे रोटरीज देखते होंगे जिन पे 5 जो है अप्रोच भी होते हैं, तो उन केसेस में ये ज़्यादा मददगार हो जाते हैं। और स्पेशली तब जब ऐसी रोड हो जिसके ऊपर राइट साइड में जाने के लिए कोई सेपरेट लेन नहीं हो, और जनरली होती भी नहीं है अनटिल अनलेस कोई वन वे आपने रास्ते नहीं बना रखे हैं, उन पे ही पॉसिबल है ऐसा कि आप सिर्फ राइट जाने के लिए अलग से लेन बना देंगे, अदरवाइज जनरली ऐसा नहीं होता है। तो रोटरीज जो है मदद करती है हमें वहां पर। अब क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं अगर रोटरी को डिजाइन करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, इन सब की समझ हमें कब आएगी, जब हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन से समझ में आएगा कि कैसे हुआ, लेकिन शब्दों के बारे में पता होना चाहिए, तो उस पर फोकस कर लीजिए फिलहाल। पहली चीज कि अगर आप रोटरी के लिए डिजाइन स्पीड रखते हैं, स्ट्रेट रोड तो है नहीं है, बीच में भी आइलैंड है, व्हीकल भी होंगे, टर्न भी लेना है, यानी कि कर्व के ऊपर भी है हम यहाँ पर, तो ऐसे केस में स्पीड्स जो है वो बहुत कम होती है।
और स्पीड कितनी कम होती है इसकी बात करें अगर, तो शहर की बात करते हैं, सिटी की अगर हम बात करते हैं तो सिटी में ट्रैफिक और ज़्यादा है, रोटरी बनाने के लिए जगह और कम है। रूरल एरियाज के अंदर तो स्पेस काफ़ी होगा, आप बड़ा रोटरी बना लीजिए। लेकिन अगर बात करें अर्बन रोड्स की तो अर्बन रोड पे इतना स्पेस हमारे पास नहीं होता है। तो डिजाइन स्पीड जो हम रखते हैं वो रखते हैं 30 किलोमीटर पर आवर किस केस में, अर्बन में। और क्योंकि रूरल के अंदर ट्रैफिक भी कम होता है और जगह भी ज़्यादा होती है, रोटरी बड़ा बना सकते हैं हम, तो 40 किलोमीटर पर आवर जो है उसके लिए रखते हैं। तो 30 एंड 40, 30 फॉर अर्बन शहरी इलाकों के लिए और ग्रामीण के लिए 40 किलोमीटर प्रति घंटा। Entry exit and entry exit and island radius. Entry पर जो रेडियस होगी, यहां पर अगर हम बात करें एंट्री के ऊपर, इस एंड के ऊपर यहां पर जो रेडियस होगी, ये जो आपके पास आइलैंड है इसकी रेडियस जो है वो होगी। और एग्जिट के ऊपर जहां से आप बाहर जा रहे हैं, जैसे यहां पे इस एग्जिट की बात करें तो यहां से आपके पास एग्जिट है, इनकी रेडियस। तो एंट्री रेडियस की अब बात करें अगर, <coughs> सॉरी, देखिए एंट्री रेडियस की बात करते हैं। एंट्री रेडियस सबसे पहले इस डायग्राम के अकॉर्डिंग देखें तो यहां से एंट्री शो कर रखी है। इधर से अगर कोई व्हीकल एंटर करेगा तो यहां पर जो रेडियस बन रही है, इस कर्व की जो रेडियस बन रही है, ये क्या होती है, यहां पर एंट्री रेडियस ये कहलाती है। फिर उसके बाद आती है यहां पर एग्जिट रेडियस। ये क्या आती है आपके पास, एग्जिट, जहां से बाहर निकल रहे हैं, तो बाहर निकलते वक्त यहां पर जो रेडियस होती है वो क्या होती है, एग्जिट रेडियस होती है। ये एंट्री रेडियस, ये एग्जिट रेडियस, बीच में जो आइलैंड बना, सर्किल बना, इस सर्कल की जो रेडियस है वो क्या आ जाती है, रेडियस ऑफ सेंट्रल आइलैंड। तो एंट्री रेडियस हो गया, एग्जिट रेडियस हो गया, ये हमें समझ में आ गया। The entry radius of about 20 to 25 meter is ideal for an urban and rural design. 20 किसके लिए, अर्बन के लिए, 25 किसके लिए, रूरल के लिए। हम इतनी रेडियस रखते हैं, रूरल में स्पेस थोड़ा ज्यादा है तो ज्यादा रख सकते हैं हम यहाँ पर, ये हमने रखा। एग्जिट रेडियस को ज्यादा रखा जाता है 1.5 to 2 times the entry radius. Entry radius के कंपैरिजन में एग्जिट वाली रेडियस को ज्यादा रखा जाता है। यहाँ पर आप इस कर्व को, रेडियस को ज्यादा प्रोवाइड कर देते हैं इस पे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसकी विड्थ से मतलब होता है हमें, यहाँ पर विड्थ ज्यादा हो, यहाँ पर विड्थ कम हो, इसके लिए हम यहाँ ज्यादा चाहिए, व्हीकल ज्यादा एक्यूमुलेट हो रहे हैं, यहाँ से तो फटाफट निकल रहे हैं, तो इसके लिए हम ऐसा करते हैं। The radius of the central island which is about 1.3 times that of the entry curve is adequate. इतना सफिशिएंट है कि जितनी यहां पर है उसका लगभग 1.3 टाइम्स आप सेंट्रल आइलैंड की रेडियस ले सकते हैं।
अब आईआरसी की रिकमेंडेशन आती है। आईआरसी क्या कहता है कि अगर आपके पास एक टू लेन रोड है, आईआरसी क्या सजेस्ट करता है? अब ये सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, अभी तक सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं हम। कन्वेंशनल क्वेश्चन में कैसा आता है वो भी अभी देख लेंगे। आईआरसी क्या कहता है कि a two lane road of seven metre width, सात मीटर विड्थ की अगर रोड आपके पास है तो IRC suggests that a two-lane road of 7 meter width should be kept as 7 meter for urban roads and 6.5 meter for rural roads, and a 3-lane road of 10.5 meter is reduced to 7 meter and 7.5 meter respectively for urban and rural roads. IRC आपको ये कहता है कि जो रोटरी है, जो आप सर्किल बना रहे हैं, इसकी विड्थ की अगर आप बात करें, यहाँ पर अगर आप जो विड्थ कंसीडर कर रहे हैं, इस विड्थ को कितना कर दो, अगर वो रोड थी सात मीटर की तो उसे सात ही मीटर रखो अर्बन के केस में और 6.5 कर दो रूरल के केस में। अगर आपके पास 10 मीटर विड्थ की रोड थी, 10.5 की, तो उसे 7 मीटर और 7.5 मीटर कर दो विड्थ ऑफ रोटरी के लिए। यहां पर ये हम बात कर रहे हैं। क्लियर? विड्थ ऑफ रोटरी कितना करना है, क्योंकि रोड के बराबर की विड्थ हम यहां पर नहीं प्रोवाइड कर सकते हैं, इसीलिए उसको रिड्यूस कर दो। सात मीटर की रोड है तो सात मीटर ही रखो और 6.5 मीटर, 10.5 की है तो उसे सात और साढ़े सात कर दो अर्बन और रूरल के लिए रिस्पेक्टिवली। नेक्स्ट आता है कि वीविंग की लेंथ कौन सी है। Weaving length is the distance between channelizing island. यहां पर इस आइलैंड ने चैनलाइज कर दिया, यहां पर ये आइलैंड जो है चैनलाइज कर रहा है, तो इनके बीच का जो आपके पास यहां पर आ जाता है ये वीविंग लेंथ आ जाती है, जिसके अंदर व्हीकल्स वीव करेंगे। ये वाला व्हीकल यहाँ गया, ये वाला व्हीकल यहाँ गया, तो आपस में मर्जिंग डाइवर्जिंग दोनों हो रहे हैं, वीव कर रहे हैं। तो इस चैनलाइजिंग आइलैंड, ये चैनलाइजिंग आइलैंड हो गया, ये चैनलाइजिंग आइलैंड हो गया, इनके बीच का जो डिस्टेंस आ जाता है ये क्या कहलाता है, वीविंग लेंथ कहलाता है। या फिर एक और देख लीजिए, ये वाला चैनलाइजिंग आइलैंड, ये वाला चैनलाइजिंग आइलैंड, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है this is what weaving length. उसके बाद आता है विड्थ कितनी कंसीडर की जाएगी इसकी। यहां पर ये जो विड्थ है, विड्थ कितनी कंसीडर की जाएगी, width of weaving section. Width of weaving section जो है आप किसके बराबर कंसीडर करते हैं, जितना एंट्री के ऊपर विड्थ है और जितना एग्जिट के ऊपर विड्थ है, जितना एंट्री पर और जितना एग्जिट पर विड्थ है, इनका हम कर लेते हैं एवरेज प्लस 3.5 मीटर। इनका average plus 3.5 metre width of weaving section consider कर दिया जाता है। E one plus E two by two plus three point five metre.
Larger the weaving length greater is the tendency of speeding. मतलब ये कि आप रोटरी के ऊपर आए, यहाँ आए, जितना ये दूरी मिलेगी आपको, जितना ये डिस्टेंस स्ट्रेट वाला मिल रहा है, उतनी स्पीड तेज कर देंगे आप यहाँ पर, तो स्पीडिंग के चांसेस बढ़ जाएंगे। Weaving length is normally taken as 4 times the weaving width. ये जितना वीविंग विड्थ आया था, वीविंग विड्थ का मतलब E one plus E two by two plus three point five, वो आप कर देंगे वीविंग विड्थ का 4 गुना, इसका 4 गुना लगभग आप वीविंग लेंथ कंसीडर कर लेते हैं। अब इसमें आप एक रोटरी है आपके पास, इस रोटरी को देखिए, इस रोटरी में आपके पास 4 टाइप का ट्रैफिक पॉसिबल है, 4 प्रकार का ट्रैफिक पॉसिबल है। एक बिल्कुल टिपिकल लैंग्वेज में बात कर लेंगे, एक बिल्कुल सिंपल सी लैंग्वेज में बात कर लेंगे। सबसे पहले टाइप का ट्रैफिक कौन सा हो सकता है? पहला टाइप का ट्रैफिक होगा ए, ए टाइप का ट्रैफिक जो यहां से जा रहा था और बिल्कुल अपने लेफ्ट लेफ्ट में टर्न करता हुआ जा रहा है, कहीं नहीं मुड़ा, यहां आया अपने लेफ्ट में ही रखा और इधर चला गया। तो ये ट्रैफिक कौन सा हो गया? अगर हम ऐसे कह देते हैं कि इसे मैंने बोल दिया कि ये इन है, इन आउट से मतलब यहां पर मैं ऐसे डिफाइन कर रहा हूं कि अगर मैं ये कहता हूं कि ये इन है और ये वाली आउट वाली साइड है, तो ये वाला ट्रैफिक आउट से आउट ही चला गया, ये वाला ट्रैफिक आउट से आउट ही चला गया। अब इसी को अंग्रेजी की भाषा में कैसे कहेंगे कि left turning traffic moving along left extreme lane. वो अपने लेफ्ट लेन में ही चल रहा था, लेफ्ट टर्न करके उसे जाना था और वो लेफ्ट लेन में ही चलता चला गया। ये ए टाइप का ट्रैफिक हमने बोल दिया कि एक ऐसा प्रकार का ट्रैफिक पॉसिबल है। चार ही टाइप के केसेस पॉसिबल है, कैसे भी आप देख लीजिएगा। इस पर्टिकुलर सेक्शन को अगर हम स्टडी कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर वीविंग लेंथ को अगर हम स्टडी कर रहे हैं, तो चार ही टाइप के पॉसिबल जो केसेस हैं वो बनते हैं। ये हो गया टाइप ए। टाइप बी क्या हो सकता है कि वो यहां पे आता, फिर उसके बाद आउट से इन जाता, कि इस लेफ्ट लेन से रोटरी की तरफ जाता और फिर यहां पे जाके फिर वापस से बाहर की तरफ जाता हुआ और सीधा निकल जाता। इंग्लिश में अगर इसकी बात करें तो ये कैसे गया, क्रॉस कर रहा है ये या वीव कर रहा है, क्योंकि ये वाला वीविंग लेंथ है, यहां से ऐसे ट्रैफिक जा रहा है, इधर से भी ट्रैफिक आ रहा है, वीव कर रहे हैं ये आपस में, तो ये वीविंग वाला ट्रैफिक है। तो बी टाइप का जो ट्रैफिक है वो कैसा है, वीविंग ट्रैफिक है, turning towards right while entering the rotary. Rotary में ये एंटर हुआ है और राइट की तरफ टर्न करने की कोशिश कर रहा है, turning towards right while entering the rotary. Next अगर हम बात करें तो आपके पास आता है टाइप सी का ट्रैफिक। टाइप सी का ट्रैफिक सिंपल भाषा में बोले तो ये अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, इन से आउट की तरफ जा रहा है इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर। इस पर्टिकुलर सेक्शन में इन टू आउट मूव कर रहा है ये यहां पर, या फिर ये कह लीजिए कि ये वीव कर रहा है, या फिर ऐसे कह लीजिए कि सी जो है क्रॉसिंग या वीविंग ट्रैफिक है, turning towards left while leaving the rotary. Rotary को छोड़ते वक्त लेफ्ट टर्न करके वो निकल गया, रोटरी को लीव करते वक्त वो लेफ्ट टर्न करके गया, ऐसा हमने कहा। इसके केस में आप यहां पर ऐसा कह सकते हैं।
क्लियर? नेक्स्ट, उसके बाद आता है आपके पास डी वाला ट्रैफिक। डी कैसे गया? Right turning traffic moving along right extreme lane. यहां पर ये डी राइट की तरफ जा रहा है, right turning traffic moving along the right extreme lane, right extreme lane की तरफ मूव करता हुआ यहां से आया, इधर राइट टर्न करके और यहां निकल गया। या यूं कह लीजिए कि ए जो ट्रैफिक था, अगर इन्हीं में अलग-अलग भाषा में दोबारा लिखे इनको हम, तो ए जो ट्रैफिक था वो ए ट्रैफिक कैसा था? A traffic out to out ही चला गया। ए ट्रैफिक जो था वो आउट टू आउट ही चला गया, इस पर्टिकुलर वीविंग लेंथ की बात कर रहे हैं इसमें। बी की अगर हम बात करें तो बी कैसा ट्रैफिक था? बी था आउट टू इन गया। बी कैसे गया? आउट टू इन गया। अगर सी की बात करें तो सी कैसे आया था? यहां से आया था, तो टुवर्ड्स इन से लेके वो आउट की तरफ आया यहां पर, तो सी जो है वो इन से लेके आउट की तरफ मूव करने वाला ट्रैफिक। डी की बात करें तो डी इन इन में ही चला गया यहां पर, तो डी को हम कह देंगे कि इन में ही रह गया, वो इन टू इन चला गया। इस तरीके से हम समझ सकते हैं अगर हम इस पर्टिकुलर सेक्शन को स्टडी कर रहे हैं। हम सारे सेक्शन स्टडी कर लेंगे, जहां पर आपको मैक्सिमम दिखती है कैपेसिटी उसके अकॉर्डिंग डिजाइन कर लेंगे हम कि यहां पर ट्रैफिक ज्यादा, यहां पर ज्यादा, यहां ज्यादा, कहां ज्यादा, जहां पर ज्यादा है उसके अकॉर्डिंग डिसाइड कर लेंगे। फिलहाल हमें किसी भी सेक्शन को समझने के लिए, पढ़ने के लिए चार टाइप में उसको डिवाइड करना पड़ेगा। वहां से निकलने वाले ट्रैफिक को उसको आइडेंटिफाई कर लिया हमने। कैसे आइडेंटिफाई कर लिया कि एक प्रकार तो ये हो सकता है जो इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर ऐसे लेफ्ट टू लेफ्ट ही टर्न कर जाए। दूसरा ट्रैफिक ऐसा हो सकता है जो इस आउट वाली साइड से इन की साइड की तरफ जाए। तीसरा कैसा हो सकता है जो इन वाली साइड से आउट की तरफ जाए। और एक ट्रैफिक ऐसा हो सकता है जो इस पर्टिकुलर सेक्शन में ऐसे इन से इन ही निकल गया। तो अब पूरा अगर हम ना देखें तो सिर्फ इतना देखने को मिलेगा हमें यहां पर, सिर्फ इतना देखने को यहां पर बना देता हूं मैं कि ए वाला ट्रैफिक तो ऐसे गया, डी वाला ट्रैफिक इसे ए से बना दिया मैंने, ये डी वाला ट्रैफिक जो है ये ऐसे ऐसे चला गया, ऊपर के ऊपर निकल गया वहां पर। और फिर उसके बाद आपके पास बचा बी वाला, तो बी वाला ट्रैफिक जो है वो ऐसे करके इस तरफ निकला, ये बी वाला। और सी वाले ट्रैफिक की बात करें तो सी वाला ऐसे आया और ऐसे निकल गया। तो वीव कौन सा ट्रैफिक कर रहा है, आपस में पहले मर्ज कौन सा हुआ और फिर डाइवर्ज कौन सा हुआ। तो वीव करने वाला ट्रैफिक हमारे पास बी और सी वाला है। ट्रैफिक बी और ट्रैफिक सी, ये ऐसे ट्रैफिक है जो आपस में वीव कर रहे हैं, पहले मर्ज हुए फिर उसके बाद डाइवर्ज हुए। तो बी प्लस सी तो हो गया हमारे पास जो आपस में वीव कर रहे हैं, वीविंग ट्रैफिक।
वीविंग ट्रैफिक हो गया हमारे पास बी और C. A plus B plus C plus D ये सारे क्या हो गए, टोटल ट्रैफिक। नॉन वीविंग कौन सा हो गया, ए और डी जो आपस में वीव नहीं कर रहे हैं, किसी से भी मिक्स नहीं हो रहे हैं, तो वो ए और डी वाले हैं अगर हम पढ़ रहे हैं सिर्फ इतने सेगमेंट को। और आप कोई सा केस बना लीजिए, यही पॉसिबिलिटीज है, कहीं मर्जी से आप ट्रैफिक ले आइए। अगर आप यहां से कहते हैं जी यहां से भी तो आ सकता है ट्रैफिक, आप कह रहे हैं ना कि ऑपोजिट साइड से भी तो आ सकता है, आप यहां वाले की बात करेंगे, आप इधर से आ रहे हैं, आप यहां पर खड़े हैं, आप खड़े हो गए यहां पर, आप कह रहे हैं कि मेरे सामने से भी तो ट्रैफिक आ सकता है, अब ले आओ सामने से, ये सामने वाला आएगा, यहाँ पे रोटरी के पास में आ गया। अब ये सामने वाला कहाँ जाना चाहता है, अगर इधर आना चाहता है यहाँ पर, तो इसके साथ कोई लेना देना ही नहीं है। इस सेक्शन को डिजाइन कर रहे हैं तो इसके साथ तो इसका कोई लेना देना ही नहीं है, यहाँ से निकाल दो। हम इसको देख रहे हैं फिलहाल, जब इस पोर्शन को पढ़ेंगे या इस पोर्शन को पढ़ेंगे उसमें देखेंगे इसको। दूसरी पॉसिबिलिटी थी कि ये लेफ्ट टर्न कर जाता, इससे भी हमें कोई लेना देना नहीं है, फिलहाल हम सिर्फ इतने पोर्शन को स्टडी कर रहे हैं कि इसमें कितना ट्रैफिक आ रहा है। अगर ये इधर जाना चाहता है तो अब वही तो केस हो गया कि ये इन पे था और इन से ही आउट जा रहा है, तो ये इन टू आउट वाला ही तो हो गया जो हम ऑलरेडी कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पर, इन टू आउट सी वाला ट्रैफिक हो गया। और अगर ये वाला मन कर गया इसका कि मैं तो वापस ही जाऊंगा, यहाँ पे आया और बस ऐसे ही मजे लेने के लिए आया था वापस चला गया, तो ये डी की तरह हो गया कि जो इन टू इन जा रहा था। तो कैसा भी केस बना लीजिए, अगर हम इस पोर्शन को पढ़ रहे हैं, इस सेगमेंट को अगर पढ़ रहे हैं, तो इसमें चार ही टाइप के ट्रैफिक जो है वो बनते हैं। एक बार फिर से दोबारा देख लीजिए, आपके पास ये रोटरी था, ऐसे कुछ। एक पॉसिबिलिटी थी फर्स्ट टाइप का जो ट्रैफिक हो सकता है वो क्या हो सकता है कि वो यहां से आता और अपने लेफ्ट लेफ्ट में ही रहता और इधर बाहर निकल जाता ए। तो ए जो आया वो कैसे चला गया, अगर मैं इसे कह दूं कि ये आउट वाली साइड है, अगर ये बाहर की तरफ है आउट है और ये इन वाली साइड है, रोटरी के अंदर वाली साइड है, तो इसको मैं कहूं तो आउट टू आउट चला गया, वो ट्रैफिक हो गया ए। दूसरे प्रकार का ट्रैफिक क्या हो सकता था कि बी हो सकता था, बी क्या करता, उसको जाना था इस तरफ, मान लीजिए सामने जाना था, तो बी जो है वो आउट से आया और इन की तरफ चला गया यहां पर। अब ये बी इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इससे हमें मतलब नहीं है, चाहे वो बी यहां जाता इस तरफ जाता तो भी बात वही थी, चाहे बी इस तरफ जाता तो भी बात वही थी। अभी हम कौन से पोर्शन को पढ़ रहे हैं, हम इस पोर्शन को पढ़ रहे हैं यहाँ पर। या अगर मैं ट्रैफिक के ये जो आपके पास अप्रोचेज है, ये एक अप्रोच, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी, अगर अप्रोच का नाम दे दूं तो ये अप्रोच वन है और ये अप्रोच टू है, तो मैं लेग वन और टू वाले ट्रैफिक की बात कर रहा हूं, इनके बीच में यहाँ पे इसको मैं स्टडी कर रहा हूं यहाँ पर। तो इसको समझने के लिए मैंने कहा कि एक प्रकार का ट्रैफिक हो सकता है जो यहां से बाहर से बाहर चला जाए, आउट टू आउट चला जाए। दूसरे प्रकार का ट्रैफिक हो सकता है जो इस आउट, ये आउट है ना, इस आउट वाली बाहर वाली साइड से, अब इतना पोर्शन देखो, इतना पोर्शन पढ़ो आप यहां से, इसको देख रहे हैं हम यहां पर, इस पोर्शन में अगर देखते हैं हम तो इस पोर्शन के अंदर ये वो वाला ट्रैफिक है जो आउट से बाहर वाली साइड से अंदर की तरफ गया, रोटरी की तरफ गया यहां पर, तो इसे मैंने कह दिया बी। तो ए तो आउट टू आउट गया था, बाहर से बाहर ही चला गया, रोटरी की तरफ उसने देखा भी नहीं। बी ने कहा कि मैं आउट से इन की तरफ जाऊंगा, इस रोटरी की तरफ जाऊंगा, आगे जाके जो भी होगा वो करता रहेगा, हमें उससे मतलब नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ इतने लेंथ को स्टडी कर रहे हैं कि इस लेंथ में क्या हो रहा है, ट्रैफिक क्या कर रहा है। अब ये ऐसे चला गया। अब सी की बात आई, अब सी जो आया अगर यहां से आता है, चाहे तो आप कह लीजिए कि सी यहां से आता है, सी अगर इस तरफ से आया तो वो इन की तरफ था, अंदर की तरफ था, और यहां से आके ये ऐसे अगर चला जाता है तो ये क्या आ जाता है यहां पर, ये इन से आउट की तरफ मूव कर रहा है, इन से बाहर की तरफ जा रहा है। इस केस में हमने सी को कैसे बनाया हुआ है, सी को हमने इस तरफ से बनाया, बिल्कुल लेफ्ट वाली साइड से इधर से बना देते हैं इसको। ये भी सेम काउंट हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, out to out in to in वही देखना है हमें यहां पर। सी की अगर हम बात करें तो सी इस केस में देख लीजिए, यहां से बनाया था हमने थोड़ी देर पहले, ऐसे बना देते हैं, तो ये सी ट्रैफिक हो गया। अब सी ने क्या किया, ये अपने यहां पर आया था आउट से, ये सर्किल की तरफ गया, और अब जब तक हम स्टडी कर रहे हैं, जिस पोर्शन को हम पढ़ रहे हैं, यहां तक तो ये ऑलरेडी इन पे आ चुका है ना, ये सी यहां तक तो इन पे आ चुका है और यहां से आउट पे जा रहा है, बाहर की तरफ जा रहा है। तो सी वाला जो ट्रैफिक है उसको हमने कहा कि इसका मूवमेंट हमारे स्टडी जो केस में जो लेंथ है उसके अंदर वो इन टू आउट मूव कर रहा है, अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, इस रोटरी से इस तरफ जा रहा है, बाहर की तरफ जा रहा है। अगर डी की बात करें तो डी ऐसा ट्रैफिक है जो यहां से आया, इन की तरफ रहा और इन इन ही चला गया। तो हमारा जो सेक्शन है जिसको हम पढ़ रहे हैं, जिसको हम समझ रहे हैं, उस पर्टिकुलर लेंथ में वो इन से इन ही रहा, यहां पर वो उसके अंदर क्या रहा, इन टू इन ही रहा। तो चार प्रकार की ट्रैफिक जो है वो पॉसिबल है और इन्हीं को हम अलग से ऐसे डिफाइन कर देते हैं कि डी जो था वो बाहर की बाहर ही निकल लिया, सी जो था वो ऐसे आगे क्लियर और डायग्राम में मैं ये दोबारा दिखा देता हूं कि ए ए को मैंने बोला कि जिस सेक्शन को हम पढ़ रहे हैं उसके अंदर ए ऐसा ट्रैफिक था जो बाहर की बाहर ही ऐसे निकला, डी ऐसा ट्रैफिक था जो इन की इन ही निकल गया, इससे भी किसी से कोई मतलब नहीं है। बी ऐसा ट्रैफिक था जो अंदर से बाहर की तरफ गया, तो बी ऐसा ट्रैफिक जो अंदर से बाहर की तरफ, सी ऐसा जो अंदर से, सॉरी बी जो था वो बाहर से अंदर की तरफ, आउट टू इन, सी जो है वो इन टू आउट आया। तो आपस में क्रॉस कौन से हो रहे हैं, वीव कौन से हो रहे हैं, तो बी और सी ही है जो आपस में वीव हो रहे हैं। इस पर्टिकुलर सेगमेंट में अगर हम देखें, यहां पे आप देख लीजिए, तो इस पर्टिकुलर सेगमेंट में बी और सी ही ऐसे ट्रैफिक है जो आपस में वीव कर रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं। समझ में आया या नहीं? वीविंग लेंथ वाले सेक्शन पर स्टडी कर रहे हैं, जी हाँ सही कह रहे हैं आप। इस सेक्शन में क्या कहानी हो रही है इसको समझ रहे हैं। तो इसी को हमने इस डायग्राम से बनाया हुआ है यहाँ पर कि ए वाला जो ट्रैफिक था वो सीधा सीधा बाहर निकल गया। आपको अक्सर बुक्स में ऐसे डायग्राम देखने को मिलते हैं। तो ए वाला जो था काफी नीचे जा चुका है ये, तो ए वाला बाहर से बाहर निकल गया, बी जो था वो आउट से इन गया ऐसे, सी जो था वो इन टू आउट आया ऐसे, और डी इन टू इन अपना निकल लिया। तो ऐसे हम इनको एक्सप्रेस करते हैं। अब इसका यूज क्या है, आपसे एग्जाम में ये भी पूछता है, ईएससी के अंदर पूछा था, इंजीनियरिंग सर्विसेज के मेंस के एग्जाम में पूछा था कि इनका यूज क्या है। इन ट्रैफिक को हम एक्सप्रेस कर रहे हैं कि वीविंग ट्रैफिक और टोटल ट्रैफिक, तो ये वीविंग ट्रैफिक है, ये टोटल ट्रैफिक हो गया। वीविंग जिस सेक्शन को आप स्टडी कर रहे हैं, जिस सेक्शन को या जिस वीविंग लेंथ को आप स्टडी कर रहे हैं, जिन दो अप्रोचेस के बीच के पोर्शन को आप स्टडी कर रहे हैं, उसके अंदर वीव करने वाला traffic with respect to total traffic आपको रेशो बताता है यहाँ पर। और ये जो रेशो होती है इसका यूज पूछा था कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो इसका सिग्निफिकेंस ये है कि ये आपको बताती है ट्रैफिक की कैपेसिटी के बारे में, ट्रैफिक कैपेसिटी कैलकुलेट करने में ये हमारी मदद करती है। The capacity of rotary is determined by the capacity of each weaving section. Capacity of rotary जो है वो कौन डिफाइन करता है, हर वीविंग सेक्शन से कितना वीविंग और नॉन वीविंग ट्रैफिक जा रहा है, तो वो इससे डिफाइन होता है, यही इसका सिग्निफिकेंस है। Q equals to 280W 1 plus E by W multiplied by 1 minus P by 3 divided by 1 plus W by L. E is the average entry and exit width, जिसे E1 plus E2 by 2 लिख देते हैं। W की बात ऑलरेडी हम कर चुके हैं कि E1 plus E2 by 2 plus 3.5, या यूं कह लीजिए कि E plus 3.5, E1 plus E2 by 2 को अगर मैंने E लिखा तो ये हो जाएगा आपके पास E plus 3.5। P है प्रोपोर्शन ऑफ या weaving ratio, weaving traffic upon total traffic, कितना ट्रैफिक वीव कर रहा था, आपस में मिक्स हो रहा था, अपॉन टोटल वाला यहां पर, तो B plus C upon A plus B plus C plus D.
L weaving length होती है, जिसे थोड़ी देर पहले ही हमने कहा था कि आईआरसी कहता है कि एल को आप ले लीजिए 4 times the width of rotary, वो आप कंसीडर कर लीजिए, या वीविंग विड्थ जो यहाँ पर है उसके बराबर आप ले लीजिए, 4 गुना के बराबर, 4 times the weaving width. Capacity of rotary 280W, 1 plus E by W, 1 minus P by 3 by 1 plus W by L. Excuse me. हाँ, क्वेश्चंस में और समझ आ जाएगा आपको, क्वेश्चंस में और क्लियरली समझ में आएगा, आप चिंता ना करें, आप पहले समझे। आज अपने पास खूब टाइम है, 2 बजे तक का टाइम है, एकदम रोटरी जो है पूरा जो चौक है, सर्किल है, सब क्लियर करके छोड़ देंगे एकदम। ये फॉर्मूला कैपेसिटी के लिए कब वैलिड है ये भी आपसे पूछ सकता है। Weaving width at the rotary is in between 6 to 18 metre, पहली बात ये। Ratio of average width of carriageway at entry and exit to the weaving width is in the range of 0.4 to 1. कितनी विड्थ है कैरिजवे की या आपके रास्ते की एट एंट्री एंड एग्जिट, इसका रेशो 0.4 से 1 के बीच में होना चाहिए। वीविंग विड्थ और वीविंग लेंथ का जो प्रोपोर्शन है ये 0.12 से 0.4 के बीच में होना चाहिए, या यूँ कह लीजिए कि 0.25 तो होना ही चाहिए, क्योंकि हम मान के चल रहे हैं कि जो लेंथ है वो 4 टाइम्स इट्स विड्थ है, तो विड्थ और लेंथ का प्रोपोर्शन 0.25 टाइम्स आ जाएगा। The proportion of weaving to non-weaving traffic in the rotary is in the range of 0.4 to 1. Weaving traffic की बात करेंगे तो वो B plus C आया, नॉन वीविंग की बात करेंगे तो वो A plus D आएगा, टोटल की बात करेंगे तो A plus B plus C plus D आएगा। तो आपसे वो कह रहा है कि the proportion of weaving traffic to non weaving traffic, weaving का नॉन वीविंग के साथ वो 0.4 से 1 के बीच में रहना चाहिए। Weaving length available at the intersection is in between 18 to 90 meter, तब हमारा डिजाइन जो है वो वैलिड है। क्लियर? एक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन लिखिए आप, क्वेश्चन क्लियरली दिखाई दे रहा होगा क्या? आपसे हमारे जो भी सेशंस होंगे, चाहे स्पेशल क्लास में होंगे चाहे यूट्यूब पे होंगे, वो Unacademy की जितनी भी क्लासेस हैं आपको सारे ऐसे देखने को मिलेंगे, ऐसा फॉर्मेट, ऐसा डिज़ाइन, ऐसी ही नीली लाइनें आसपास दिखेंगी, ऐसे ही सिंबल्स दिखेंगे, सब कुछ। आज थोड़ा चेंज दिख रहा होगा आपको, तो सब कुछ ऐसा होगा।
नहीं, क्वेश्चन करने हैं, क्वेश्चन करने हैं, यही करने हैं। दिख नहीं रहा है ज़्यादा, कोई बात नहीं, अभी इसके ऊपर थोड़ा और वर्क कर लेंगे, फॉन्ट्स वगैरह कुछ कुछ ज़्यादा चेंजेस तो कर नहीं सकते, फिर भी विजिबिलिटी अच्छी रहे इसके लिए तो डेफिनेटली वर्क करेंगे ही करेंगे। किया क्यों गया है? किया इसलिए गया है कि एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन रहे, कि हर एजुकेटर अलग अलग तरीके से कुछ भी कुछ भी अपने अकॉर्डिंग वो बना रहे थे फॉर्मेट। कोई फूल पत्तियाँ लगा दे रहा है, कोई एनिमेशन में तितलियाँ उड़ा रहा है, तो ऐसा कुछ ना हो, एक डिसेंट सा फॉर्मेट सबका सेम लगे, इसलिए। चलो, four legs in rotary intersection are designated as 1 2 3 4. The traffic volumes in terms of passenger car units per hour are given as this, this, this. What is the proportion of weaving traffic to total traffic in the weaving section between legs 2 and 3? What is the use of this value? इस वैल्यू का इस्तेमाल क्या है, यूज क्या है, ये आपसे पूछा गया है। पहले क्वेश्चन लिखिए।
सारे लेक्चर दोस्त Civil 101 पर आप वीडियोस में जाएंगे और नीचे स्क्रॉल कर दीजिए ऐसे ऐसे। यूट्यूब पे आपको क्या करना होता है, कई बार हमें नहीं पता होता ये छोटी छोटी चीज़ें। यूट्यूब पे आपको कोई भी चैनल आप खोलेंगे, जैसे कि Civil 101, Civil 101 आप चैनल जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर लिखा होता है होम पेज। होम पेज का मतलब ये होता है जो उस चैनल के ओनर या मैनेजर्स दिखाते हैं कि हाँ ये पहले वीडियो दिखे, फिर ये दिखे, ये दिखे, तो वो कुछ कुछ उसमें आएगी डिटेल्स। फिर उसके बाद आता है यहाँ पर वीडियोस। वीडियोस लिखने का मतलब होता है कि इस पर आप क्लिक करेंगे जैसे ही तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में डेट वाइज कि रिसेंट जो होगी वो ऊपर होगी, पुरानी होगी वो नीचे होंगी। तो वो जैसे जैसे जिस सीक्वेंस में वीडियोस अपलोड हुई है उस सीक्वेंस में वो सारी आपको देखने को मिलेंगी। फिर उसके बाद इस पे जाएंगे आप, इस पे जाके ऐसे नीचे स्क्रॉल करते जाना और आपको Civil 101 पर ऐसे नंबर 1 से जो हमने सीरीज शुरू की थी अभी, सीमेंट का पहला लेक्चर है, उससे आप देख सकते हैं। और अब तक जो हमारे 116 17 सेशन चल रहे हैं इनमें आप जा सकते हैं। फिर यहाँ पर प्लेलिस्ट होता है। प्लेलिस्ट का मतलब भी यही है कि जो चैनल के मैनेजर्स हैं वो उसकी प्लेलिस्ट बना सकते हैं कि कौन सी वीडियो इस सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट बना दी, टोटल कोई एक सीरीज चल रही थी उसकी एक प्लेलिस्ट बना दी, ऐसे सारी प्लेलिस्ट देखने को मिल सकती है। फिर उसके बाद और जानकारियाँ होती है चैनल के बारे में, या फिर एडिशनल कोई और चैनल्स होते हैं तो उनके बारे में भी वहाँ पर जानकारियाँ दे रखी होती है। चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। Four legs in a rotary intersection are designated as 1, 2, 3 and 4. The traffic volumes कौन कौन से लेग से कहां तक जा रहा है ये आपको बताया हुआ है। In the terms of passenger car units per hour are given as this. What is the proportion of weaving traffic to the total traffic in the weaving section between legs 2 and 3? 2 और 3 के बीच में आपको बताना है। अब इसके लिए इस क्वेश्चन के अंदर पहले हम पूरा बना ही लेते हैं जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि कैसे ट्रैफिक को एक्सप्रेस करना है हमें। देखिए लेग्स के नाम देने हैं। अब नाम मैं ऐसे दे रहा हूं, यहां पर 1, इसको दे देते हैं 2 और इसे दे देते हैं 3, इसे कह देते हैं कि ये नंबर 4 है। 1 से 2 की तरफ जाने वाले 150 व्हीकल हैं। अब मैं डायरेक्शंस ऐसे बना रहा हूं, आप देख लीजिएगा कि सामने की तरफ जाने वाले, लेफ्ट टर्न करने वाले, राइट टर्न करने वाले, इनमें आप देखते रहिएगा। 1 से 2 की तरफ जाने वाले, 1 से 2 की तरफ जाने वाले 150 है, यानी कि ये लेफ्ट वाले हैं आपके पास कितने 150। 1 से 3 की तरफ जाने वाले हैं 450। 1 से 3 की तरफ जाने वाले कितने हैं 450। और 1 से 4 की तरफ जाने वाले हैं 412।
ये हो गए। अब आते हैं सेकंड के ऊपर। तो सेकंड से मैं कुछ ऐसे बना देता हूं यहां पर। सेकंड से फर्स्ट की तरफ जाने वाले हैं 310, सेकंड से फर्स्ट की तरफ जाने वाले कितने, 310। सेकंड से थर्ड की तरफ जाने वाले 200, सेकंड से फोर्थ की तरफ जाने वाले 1090, तो सेकंड से फोर्थ की तरफ जाने वाले 1090। फिर उसके बाद आते हैं थर्ड से फर्स्ट की तरफ जाने वाले, थर्ड से फर्स्ट की तरफ जाने वाले, थर्ड से फर्स्ट यानी कि ये वाली डायरेक्शन 1520। फिर उसके बाद आते हैं थर्ड से फर्स्ट की तरफ जाने वाले, थर्ड से सेकंड की तरफ जाने वाले 570, थर्ड से सेकंड की तरफ जाने वाले 570, थर्ड से फोर्थ की तरफ जाने वाले 240, और लास्ट नीचे वालों में बनाते हैं फोर्थ से फर्स्ट की तरफ जाने वाले 30, इस तरफ जाने वाले 30, फोर्थ से सेकंड की तरफ यानी कि सामने 1080, और फोर्थ से थर्ड की तरफ 600। ये हमने बना लिए। क्लियर, ये बन गया। अब देखिए आपसे ये पूछा है what is the proportion of weaving traffic to total traffic in the weaving section between the legs 2 and 3। 2 और 3 के बीच में, ये सेकंड वाला, ये थर्ड वाला, इन दोनों के बीच में यानी कि इस पोर्शन में आपसे पूछ रहा है। अगर इस पोर्शन को हम हल्का सा शेड कर दें, इसकी बात कर रहा है वो यहां की। अब देखिए इसके अंदर आपको यहां पर बताना है वीविंग करने वाला और नॉन वीविंग वाला। ए बी सी डी हमारे पास चार प्रकार के ट्रैफिक थे, वो हम मेंशन करने जा रहे हैं यहां पर। तो ए वाला जो ट्रैफिक था हमारा, वो ट्रैफिक कौन सा था? ए वाला ट्रैफिक था जिसे हमने कहा था कि ए वो ट्रैफिक है जो आउट टू आउट चलेगा, बाहर की बाहर ही निकल जाएगा। तो आउट टू आउट जाने वाला, अब आउट टू आउट यहां से यहां कौन सा ट्रैफिक जा सकता है, जो टू से थ्री की तरफ जाने वाला हो, यानी कि ये 200 है, यही तो जा सकता है जो बाहर से यहां से लेके यहां तक निकल जाएगा। इसे ही हमने कहा कि ये ए ट्रैफिक है, और इस ए ट्रैफिक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 200 हो जाएगी या नहीं हो जाएगी बताएं। क्लियर? क्लियर? इजी। अब ऐसा ट्रैफिक ढूंढना है जो बाहर की बाहर ही निकल जाए, यहां से यहां ही निकल जाए, या चलो बी से ही शुरू कर लेते हैं, बी से ही शुरू करते हैं। बी वो ट्रैफिक था जो कैसे जाएगा, बी वो ट्रैफिक है जो इस पर्टिकुलर सेगमेंट में इधर से ऐसे क्रॉस करेगा, इन टू आउट जाएगा। तो यहां से अगर इन टू आउट वाले की बात करेंगे, ये पोर्शन जो है हम कह देते हैं इसो, इसे अगर मैं आउट कहता हूं, इसे इन कहता हूं, तो ये हो जाएगा बी वो ट्रैफिक जो आउट टू इन जाएगा, तो आउट टू इन जाने वाला ट्रैफिक, बाहर से अंदर की तरफ जाने वाला। अब आउट से इन, इस तरफ ऐसे आने वाला ट्रैफिक कौन सा होगा, इधर जाने वाला ट्रैफिक कौन कौन सा होगा, या तो ये 1090 वाला जिसे सीधा जाना है यहां पर ऐसे सीधा चला जाएगा, या फिर ये 310 वाला भी तो हो सकता है जो भी आउट टू इन आएगा फिर ऐसे घूम के इधर चला जाएगा। तो इस पर्टिकुलर सेगमेंट में जो ग्रीन कलर से शेड किया हुआ है इसके अंदर तो ये आउट टू इन ही मूव कर रहा है, तो ये बी वाला ट्रैफिक हो जाएगा यहां पर। तो एक तो हो सकता है कि 1090 वाला और दूसरा हो सकता है 310 वाला, ये पॉसिबिलिटी है। यही दो पॉसिबिलिटीज है ना कि यहां पर आउट से इन जाने वाला ट्रैफिक, ये वो वाले ट्रैफिक्स हो सकते हैं। अब सी की बात करते हैं, सी वो वाला ट्रैफिक है जो इस पर्टिकुलर ग्रीन शेडेड रीजन के अंदर इन टू आउट जाएगा। In to out, in to out का मतलब यहां से इधर जाएगा ऐसे, ये सी है और ये आपके पास ए था। इनको दोबारा से बना देते हैं क्लियरली, ये सी है और ये ए था। तो सी वो ट्रैफिक है जो इन से आउट की तरफ आया इस पर्टिकुलर सेक्शन में। तो अब सी कौन कौन सा हो सकता है, कुल मिला के ऐसे देख लीजिए कि इस डायरेक्शन में जाने वाले कौन से हैं। इस डायरेक्शन में जाने वाला ये 200 तो पॉसिबल है नहीं, ये 450 जो है वो इस डायरेक्शन में जाता, 3 की तरफ जाता, तो ये 450 यहां से आता, इधर इसके इन पे जाता, यहां से आउट से इन पे जाता, और इस पर्टिकुलर सेक्शन के लिए ये इन वाला ट्रैफिक होता तो इन से आउट मूव करता। तो एक तो हो जाएगा 450, एक तो हो जाएगा 450। और क्या हो सकता है जो यहां से यहां जाए, ये 1080 तो सीधा निकल रहा है, ये 330 इधर जा रहा है, ये 600 जो है ये 600 यहां से आएगा, अपने आउट से इन में गया, फिर यहां से इन पे रहता रहता इन से आउट आएगा, तो ये 600 यहां पर मूव करेगा। ये समझ में आया या नहीं आया? और डी वो ट्रैफिक है जिसे कोई मतलब नहीं है इससे, वो सीधा अपना इसके इन टू इन ही मूव करता रहेगा यहां से यहां तक। ये डी वाला ट्रैफिक है। तो डी कौन सा है जो यहां पर अपने साथ ही रहेगा, इधर नहीं जाएगा वो। यहां से जो आएंगे वो तो इसके इन टू इन होंगे नहीं, वो तो डेफिनेटली आउट पे है, इन पे आएंगे यहां पर, वो वाला कंसीडर किया नहीं जाएगा यहां पर। और क्या हो सकता है यहां पर, इस तरफ से जो आ रहे थे, जो 412 उधर जा रहे थे, तो ये 412 वाले यहाँ पे आएंगे और इसके साथ साथ ही रहेंगे यहाँ पर और यहाँ से बाहर निकलेंगे। तो एक तो हो सकता है कि जो इन टू इन रहेंगे अंदर ही रहेंगे, तो इन टू इन वाला एक पॉसिबिलिटी है कि वो 412 हो सकता है। कोई और पॉसिबिलिटी है तो आप देख के बताएं जल्दी से कि कौन सा और पॉसिबल है जो इन टू इन रहेगा। कोई और पॉसिबिलिटी है क्या? ये 450 ये तो सीधा निकलेगा, ये 412 यहाँ से ऐसे इन टू इन जाएगा, इनमें से कुछ ऐसा पॉसिबल है नहीं, इनमें से भी कोई आएगा तो इसके इन टू इन रह नहीं सकता वो, क्योंकि 30 वाला इधर, 48 ये 1080 ऊपर, ये इधर, यहाँ वाला कोई इन टू इन रहेगा नहीं, तो एक ही पॉसिबिलिटी बन रही है यहाँ पर, तो 412 आ गया। अब इसमें से आपके पास वीविंग वाले ट्रैफिक कितना है, इनमें से वीविंग ट्रैफिक कितना है, वीविंग वाला है आपके पास जो आपस में वीव कर रहा है वो बी प्लस सी है। टोटल ट्रैफिक, टोटल ट्रैफिक आपके पास है, रेशियो पूछा है आपसे, the proportion of weaving traffic to total traffic कितना होगा, weaving traffic to total traffic आपसे पूछा है कितना होगा। यही हम करते थे B plus C upon A plus B plus C plus D, तो आपसे यही पूछा है। इक्वल्स टू सबको ऐड कर दीजिए, बी की वैल्यू आपके पास है 1090 प्लस 310 प्लस सी की वैल्यू आपके पास है 450 प्लस 600 ए की वैल्यू आपके पास है 200 प्लस 1090, 310, 450, 600 और डी की वैल्यू 412। प्रोपोर्शन बता दीजिए कितना आएगा। 0.8। What about 310? 310 कहाँ है? 310, 310 ये ऐड किया तो है दोस्त, 310 यहाँ रहा, ये रहा, ऐड किया था ना। 310 वो ट्रैफिक ही तो है जो सेकंड से फर्स्ट की तरफ जाना चाहता था। 310 सेकंड से फर्स्ट की तरफ जाना चाहता था, तो इसे आउट से इन जाना पड़ेगा, तो इसे हमने ऑलरेडी काउंट कर लिया है किसमें, बी वाले में। एक सेकंड चार्जर कनेक्ट करता हूं मैं, कैमरा शट डाउन होने वाला है। 0.80 आ गया, सबको क्लियर है? तो क्वेश्चन मुश्किल नहीं है, बस दिखने में मुश्किल है, और ये समझ में आना चाहिए कि ट्रैफिक कौन सा देखना है इनमें से हमें, आउट टू आउट का मतलब क्या है, इन टू इन मतलब क्या है, इनमें से आपको क्लियरली समझ में आना चाहिए बस। 1090 डी में आएगा ना, 1090 डी में आएगा ना। 1090 ये वाला ट्रैफिक है जो 2 से 4 की तरफ जा रहा है, 2 से 4 की तरफ जा रहा है, तो 2 से जब 4 की तरफ जाएगा, इस पोर्शन को पढ़ना है हमें, इस वीविंग लेंथ को पढ़ना है जो लेग 2 और 3 के बीच में है। तो ये तो आउट से इन की तरफ जा रहा है ना, और आउट टू इन वाले को तो हम बी ट्रैफिक कह रहे हैं, जबकि डी किसको कह रहे हैं, जो इन टू इन है, जो इधर से आया एंटर हुआ इस वीविंग लेंथ के अंदर, इन वाले के अंदर ही, इन में इन में ही रहा ये।
अभी क्लियर है सबको? एग्जाम में पॉसिबिलिटी बनाना क्या है, हमने फटाफट जो टेबल में दिया हुआ है वो लिखा है और आपको समझाना था इसलिए मैंने आराम आराम से लिखा, आपको समझ में आ जाता है वी वन टू का मतलब क्या है, आप फटाफट लिखेंगे इसको कि 1 से 2 जाने वाला ट्रैफिक। फिर उसके बाद बस देखना ये है कि 2 से 3 के बीच में क्या क्या हो रहा है, ये पॉसिबिलिटी लिखनी है। और अब आपको समझ में आ चुका है कि ए और डी जो है ऐसे केस में दो ही ट्रैफिक बनते हैं और बी और सी में दो दो के कॉम्बिनेशन बनेंगे, तो वहां पर कुछ ऐसा है ही नहीं ये सोचने के लिए कि और क्या हो जाएगा, और क्या पॉसिबल है, और क्या पॉसिबल है, इतना ही पॉसिबल होगा। 310 तो इन में भी आएगा ना, 310 वाला, 310 वाला, 310 जिसको जाना है, जिसको सेकंड वाली अप्रोच से फर्स्ट की तरफ जाना है तो वो आएगा पहले। अब अब वो आउटर साइड पे है, बाहर वाली साइड है, इस आउटर साइड पे है, आउट से वो उसको इन जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद वो यहां आके इन इन रहेगा, यहां आके इन इन रहेगा। हमें यहां वाले अंदर रहने से मतलब थोड़ी ना है, हमें तो इस सेक्शन में क्या हो रहा है उससे मतलब है। तो इस सेक्शन, इस शेडेड वीविंग लेंथ के लिए यहां पर ये ट्रैफिक आउट टू इन ही है। ये 310 वाला क्या है, आउट टू इन ही है, ये बाहर से अंदर की तरफ ही जा रहा है। हाँ नोट कर लीजिए, एक क्वेश्चन और करते हैं, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन और करेंगे और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि क्या पूरी कहानी हो रही है। किसी भी सेक्शन पर, हाँ सब पर स्टडी कर सकते हैं, नेक्स्ट पर भी कर सकते हैं, तीसरे पे कर सकते हैं, फोर्थ पे कर सकते हैं, इसी में आप अगले पे करेंगे आप, ठीक है। इसी क्वेश्चन सेम रखिए आप, और अब की बार लेग 1 और 2 कर दीजिए, अब की बार लेग 1 और 2 कर दीजिएगा आप। आप नोट कर लीजिए पहले, फिर उसके बाद इसी का क्वेश्चन करते हैं एक और। ये आपका रोटरी आया, यहां से ऐसे ये अप्रोचेस जा रही है, नाम दिए थे हमने 1 2 3 4 ऐसे, तो इसे फर्स्ट कह दिया हमने, इसे कह दिया कि ये सेकंड है, इसे कहा कि ये थर्ड है, और इसे कहा हमने कि ये फोर्थ अप्रोच है। ट्रैफिक के वॉल्यूम लिख देंगे अभी हम।
One fifty, four fifty, four one two, three one zero, one zero nine zero, two hundred. फिर उसके बाद थ्री सेवेंटी, थ्री से टू जाने वाला, थ्री से टू जाने वाला फाइव सेवेंटी है, five seventy, fifteen twenty, fifteen twenty, two forty, और एक thirty, one zero eight zero, six hundred, thirty, one zero eight zero, six hundred. Question लिख लीजिए आपने, किसी ने अगर ये लिखा नहीं था तो पहले मेंशन कर लीजिए, फिर उसके बाद करते। सब सेक्शन को देख रहे हैं, सब में देख रहे हैं कि कैसे हर एक की वीविंग रेशो अलग अलग होगी, फिर मैक्सिमम वाली अडॉप्ट कर लेंगे हम डिजाइन करेंगे तो। अब ये हमने रेशो सेलेक्ट किया है किसके लिए, ये वीविंग रेशो सेलेक्ट किया है हमने proportion of weaving traffic to total traffic in weaving section between two and three, और अब हम कर रहे हैं वन और टू के बीच में। अब हम P की वैल्यू पता कर रहे हैं किसके बीच में, वन और टू के बीच में। अब वन और टू के लिए A की वैल्यू क्या होगी, B की वैल्यू क्या होगी, C की वैल्यू क्या होगी, D की वैल्यू क्या होगी, ये देखने की कोशिश कर रहे हैं हम। क्लियर? अब देखिए आप, सबसे पहले मैं बनाता हूं सबसे आसान वाला पोर्शन जो कि है ट्रैफिक ए। ए ट्रैफिक वो ट्रैफिक होता है जो कि इस पोर्शन को मैं कहता हूं कि ये वाली लाइन जो है इसे पूरा रेड मार्क कर देते हैं हम कि ये आउटर जोन है, आउट है, आउट वाली साइड है, और ये वाली साइड जो है ये इन वाली साइड है, ये इन वाली साइड है। कितना पोर्शन स्टडी करना है हमें, हमें पोर्शन स्टडी करना है ये वाला। इस पोर्शन के बीच में क्या हो रहा है हमें इससे मतलब है।
और इस पोर्शन के अंदर ये आउट वाली साइड है और ये इन वाली साइड है। अब समझ में आ रहा है, ए वो ट्रैफिक है जो ट्रैफिक आउट टू आउट जा रहा है, बाहर की बाहर तरफ जाएगा, ए वो वाला ट्रैफिक है। अब इस ए के अंदर कितनी वैल्यू आ जाएगी, ये ए जो है वो ट्रैफिक है जो आउट टू आउट जा रहा है इस लेग के लिए, वन टू के बीच में जो आपका वीविंग लेंथ है इसके लिए आउट टू आउट जा रहा है। तो आउट टू आउट जाने वाला ट्रैफिक कितना पॉसिबल है, जो 150 जाएगा वही तो पॉसिबल है। इस केस में 150 जो इस तरफ जा रहा है वही तो पॉसिबल है। आप प्लीज कमेंट करें अब, तो आप A equals to this, B equals to this plus this, C equals to this plus this, D equals to this, ऐसे आप मेंशन करके बताएंगे प्लीज। A की वैल्यू क्या होगी जो आउट टू आउट जाएगा इस वन टू लेग के लिए, जो बाहर से बाहर जा रहा है वो कितना पॉसिबल है, जो वन से टू की तरफ जाएंगे या वन से लेफ्ट जा रहे हैं वही तो होंगे। तो ए वही है जो आउट टू आउट जा रहा है, यानी कि 150 आ जाएगा आपके पास यहां पर। नेक्स्ट अब बात करते हैं बी की। बी हमने कहा था वो ट्रैफिक है इस पर्टिकुलर वीविंग लेंथ के लिए जो कि आउट टू इन मूव करेगा, आउट टू इस आउटर साइड से इन की तरफ जाएगा। तो बी को मैं दिखा देता हूं ब्लैक कलर से, और बी आउट से चलेगा, बी आउट से चलेगा, इन की तरफ जाएगा यहां पर। तो ये वाला ट्रैफिक बी कहलाएगा। अब बी कौन कौन हो सकता है? बी यहां से सीधा भी तो जा सकता है, बी यहां से इस तरफ भी तो मुड़ सकता है। अब सीधा जाने वाला कौन सा था? 450। राइट मुड़ने वाला कौन सा था? 412। तो बी या तो ये हो सकता है कि वो सीधा जाता, आउट टू इन कौन मूव करता, या तो ये 450 वाला मूव करता या 412 वाला मूव करता। तो इधर 450 वाला जा सकता था या 412 वाला जा सकता था। तो आउट टू इन मूव करने वाला ट्रैफिक जो है वो 450 प्लस 412 वाला हो सकता था। अब इसी सेगमेंट के लिए सी ट्रैफिक कौन होता है? इसी के लिए सी वो होता है जो इन से आउट की तरफ जाएगा। जैसे हमने इस केस में देखा था, यहां पे आप सी कह रहे थे जो इसके इन से आउट की तरफ जाएगा, ये सर्किल से बाहर की तरफ आ रहा है, इधर निकल के जा रहा है जिस तरफ जाना था। तो अब टू की तरफ जाना है तो यहां से टू की तरफ निकल रहा है, तो इसे पिंक कलर से बना देते हैं कि जो इन से आउट की तरफ जा रहा है, इसे हमने कह दिया कि ये ट्रैफिक सी है। अब सी ट्रैफिक कौन सा होगा जिसे इधर जाना है, और यहां कौन जा सकता है? 150 नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि ये तो ए में काउंट हो गया, ये तो इधर के इधर जा रहा था। सेकंड की तरफ और किसे जाना है? 1080 वाले को जाना है, तो 1080 वाला हो सकता था कि वो 1080 वाला यहां अपने आउट से इन में गया, इन इन में रहा और यहां इन से आउट जा रहा है। तो सी जो है, हमने कहा कि सी ऐसा ट्रैफिक है जो इन टू आउट जा रहा है, जिस सेक्शन को हम समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं उसके लिए। तो उसके लिए इन से आउट की तरफ सी गया, तो एक पॉसिबिलिटी थी कि ये 1080 वाला गया होगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है इस डायरेक्शन में जाना है, तो ये गया होगा या तो। और कौन गया हो सकता है? ये डी वाला जा सकता है, ये थर्ड वाला जो 570 वाला है, ये 570 वाला यहां से आया होगा, अपने आउट से इसके इन पे गया होगा और यहां पर इन टू इन फिर मूव करते हुए यहां वापस बाहर निकल गया। तो ये हो सकता था 570 वाला। तो सी की वैल्यू क्या पॉसिबल है? सी 1080 वाला हो सकता है या फिर 570 वाला हो सकता है। अब इस पर्टिकुलर सेक्शन के लिए डी ट्रैफिक कौन सा होगा जो इन टू इन मूव कर जाए? डी ट्रैफिक कौन सा होगा जो इन टू इन मूव कर जाए? डार्क ग्रीन कलर से हम इसे शो कर देते हैं। तो ऐसा ट्रैफिक जो यहां से ऐसे जा रहा है, इधर इधर ही जा रहा है, इसको यहां तक ही रोक देते हैं और इसे डी नाम दे देते हैं क्योंकि बी हमने पहले उसको दिखा दिया। तो D in to in move कर रहा है, जो इसके जस्ट अराउंड मूव कर रहा है। अब इसके अराउंड कौन मूव करेगा? यहां से जो आएगा, इनमें से तो कोई भी नहीं मूव करेगा इन टू इन। यहां से जो आएंगे वो आउट टू इन, यहां आए, यहां आए, यहां घूम के तो वापस जाएंगे नहीं, तो ये भी नहीं आएंगे। इस तरफ का देखते हैं अगर हम, तो इस तरफ से आने वाला भी कौन सा यू टर्न लेके जाएगा? सिर्फ एक ही बचता है जो ये 600 वाला है, जो यहां से आएगा और ऐसे घूम के इस तरफ निकल जाएगा। तो ये डी वाला जो पॉसिबिलिटी है, वो डी वाला कहां से निकल के आया होगा? वो यहां से निकल के आया होगा और वो 600 वाला रहा होगा, तभी वो इस पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए इन टू इन बिहेव किया। नहीं हो सकता क्या 600? आप कह रहे हैं तो होगा ही ना डेफिनेटली, क्यों नहीं हो सकता?
समझ में आ गया? अब तो कोई दिक्कत नहीं, आप खुद आंसर्स बता रहे हैं मुझसे पहले तो। तो P की वैल्यू क्या आ जाएगी? Weaving upon total traffic, weaving traffic upon total traffic. इसे एक्सप्रेस कर देते हैं B प्लस सी और टोटल को कर देते हैं A plus B plus C plus D. Value सारी आपके सामने पुट कर दीजिए बस। B की वैल्यू आपके पास 450 प्लस 412 प्लस 1080 प्लस 570 डिवाइडेड बाय 150 प्लस 450 प्लस 412 प्लस 1080 प्लस 570 प्लस डी की वैल्यू जो कि है 600। आंसर बता दीजिए, 0.77। जीरो लेवल से स्टार्ट कर सकते हैं क्या? दो स्टार्ट तो हम जीरो से ही करेंगे, कौन सा हम बचपन से कुछ सीख के आते हैं, जब भी पढ़ना शुरू करते हैं जीरो से ही करते हैं। ये तो डिपेंड करता है हम कब तक जीरो पे रुकना चाहते हैं। जीरो हमारे लिए बहुत वैल्यूएबल है, जीरो को संभाल के रखेंगे, लेकिन जीरो को हम पीछे लगाएंगे किसी चीज़ के जिससे वो वैल्यू दे हमें। वीविंग में हमेशा बी सी वाले ही आएंगे ना सर? हाँ, ये हम ही ने तो डिफाइन किया है, हमने खुद ही तो बोला है कि बी वो ट्रैफिक जो आउट टू इन जा रहा है, सी वो ट्रैफिक जो इन टू आउट जा रहा है, इसका मतलब ये वीव कर रहे हैं। तो हमने खुद ही तो बोला है ये कि जब भी हम किसी सेक्शन को पढ़ेंगे तो नाम देंगे A B C D traffic को, और ए ट्रैफिक वो होगा जो बाहर से बाहर चला गया, डी वो होगा जो इन टू इन चला गया, बी और सी वो बच गए जो वीव करेंगे। एक वैल्यू दो बार नहीं आ सकती क्या? फॉर एग्जाम्पल 1080, 1080 दो बार कैसे आ सकती है? 1080 का मतलब वो ट्रैफिक जो इस फोर्थ वाली अप्रोच रोड से सेकंड वाली पे जाना चाहता है, तो जब ये जाएगा, यहां से आया, तो यहाँ अपने ये आउटर साइड पे था, इस आउटर से इसके इन पे गया, अब इन इन पे रह रहा है और यहाँ से आउट पे चला गया। इस पोर्शन को पढ़ रहे थे हम, इस वीविंग लेंथ को पढ़ रहे थे, तो इस वीविंग लेंथ के अंदर ये 1080 ने क्या किया कि वो उसके इन टू आउट मूव किया, तो उसकी टेंडेंसी इस पर्टिकुलर सेगमेंट में, इस लेग में 1 2 के बीच में उसकी टेंडेंसी है कि वो इन टू आउट जा रहा है, तो ये इसी में ही काउंट होगा, दोबारा कैसे काउंट हो जाएगा। हाँ, जब हम 4 और 1 वाले लेग को पढ़ रहे होंगे तो 4 और 1 वाले के लिए ये 1080 कैसे एक्ट करेगा कि ये यहाँ पर आउटर में था और ये इन में जा रहा है, तो यहाँ पर ये आउट टू इन वाले में काउंट हो जाएगा। 570 कैसे हुआ बता दो, इन टू आउट 570 कैसे हुआ? 570, 570 हमने इसमें काउंट किया, 570 यानी कि ये वाला ट्रैफिक। अब यहाँ से जो व्हीकल आ रहा था वो कैसे जाएगा, यहाँ से व्हीकल आया रोटरी की तरफ गया क्योंकि उसे राइट टर्न लेना है। जब उसे राइट टर्न लेना है तो उसने राइट टर्न लेने के लिए यहाँ रोटरी के पास चिपक लिया जाके। अब ये इसके साथ साथ घूमेगा। अब जैसे ही ये इस जोन में आ गया जहाँ पर हम बैठे हैं इसको स्टडी करने के लिए, तो हमने कहा कि ये कहाँ से एंटर किया, ये इन साइड पे है रोटरी के, और अब ये अपने इन से आउट में मूव कर रहा है। ये अपने इस रोटरी के इस सेक्शन को पढ़ रहे हैं ना जो ग्रीन कलर से शेड कर रखा है हमने, तो ये इन से आउट में मूव कर रहा है। क्यों मूव कर रहा है? क्योंकि इसको राइट जाना था, थर्ड डायरेक्शन से आने वाला इसको राइट जाना था, सेकंड की तरफ जाना था। तो ये 570 वाला जब हमने ऑब्जर्व करना शुरू किया इसको, तो इन से आउट मूव करता हुआ दिख रहा था हमें, तो हमने इन टू आउट वाले में लिख दिया इसको। ये नहीं देखेंगे कि ये यहाँ पर तो आउट टू इन गया था, हम किस पोर्शन को पढ़ रहे हैं उस पोर्शन में देखेंगे कि उस पोर्शन में वो व्हीकल कैसे मूव कर रहा है। इस रेशो का यूज क्या है? बस ये क्वेश्चन आप 2-4 साल पहले पूछ लेते तो आपका जो बिल्कुल बराबरी थी। यूपीएससी में क्वेश्चन सेट करने वाले उन्होंने भी पूछा था कि इसका यूज क्या है। इसका यूज ये होता है कि ट्रैफिक रोटरी की जो कैपेसिटी है, इसकी कितनी कैपेसिटी हो सकती है उसको डिफाइन करने के लिए यूज करते हैं, इसकी कैपेसिटी को डिफाइन करने के लिए यूज करते हैं। चलें आगे। इसी में होमवर्क के तौर पर आप लोग बाकी जो दो लेग बच गए वो खुद कैलकुलेट करेंगे, just to understand, just to ये सारी सिचुएशन समझने के लिए। और इसको सॉल्व नहीं करवाएँगे हम, सिर्फ आप ही के मित्रों से पूछेंगे, आप आपस में कंपेयर कर लेना, सबके आंसर मैच करेंगे, इसका मतलब आपने सही किया है, नहीं मैच करे तो ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो जाए तो करेंगे डेफिनेटली क्लास में, लेकिन कहानी समझ में आ गई होगी आपको।
और ऐसा ही होता है, ये ईएससी का क्वेश्चन है और इसी क्वेश्चन के अंदर ऐसे same question with same data भी मिल जाते हैं आपको। SSC के अंदर वो एज इट इज कॉपी कर देंगे और थोड़ा स्मार्टली लिख देंगे कि इस लेग टू थ्री की जगह लेग वन टू का बताओ, नया क्वेश्चन बनाया हमने। फिर वन फोर जो भी आपको बता देगा, फोर वन के बीच में पूछ लेगा, फोर थ्री के बीच में पूछ लेगा, थ्री टू, तो दो तो हम कर चुके हैं, दो आप और कर लीजिएगा होमवर्क के अंदर। और आज हमारी क्लासेस है छः बजे, उसके बाद क्लास है हमारी आठ बजे, साढ़े नौ बजे स्पेशल क्लासेस है। कल फ्राइडे है, हाँ कल इनके ऊपर और क्वेश्चंस करेंगे, रोटरी के ऊपर क्वेश्चन करेंगे, ट्रैफिक सिग्नल्स के ऊपर क्वेश्चन करेंगे। कल की यूट्यूब क्लास थोड़ी सी लंबी जाएगी तो आप पहले से प्रिपेयर होके बैठिएगा और क्वेश्चंस करेंगे काफ़ी सारे हम उनके अंदर। सीखने वाला पार्ट ही है, रटने वाला पार्ट कुछ भी नहीं है। जैसे आज की क्लास में भी आपने देखा तो मेजर पोर्शन वही था जो आपने अटेम्प्ट किया, जो आपने सीखा, जो आपने लिख लिख के खुद देखा है, तो वैसी चीज़ होगी वो, तो इतना स्ट्रेसफुल वर्क नहीं होगा, लेकिन हाँ ड्यूरेशन जो है वो चाहिए होगी हमें थोड़ी। तो थैंक यू सो मच और मिलते हैं अगले सेशन के अंदर। क्लास टाइम मैं दोबारा से बता देता हूँ आपको, क्लास टाइम हमारा है estimating costing and valuation six P M, फिर एट पी एम पर इसी के क्वेश्चंस एम सी क्यूज़ करेंगे, फिर नाइन थर्टी पी एम पर हम civil engineering प्रैक्टिस सेशन जिसके अंदर मिक्स्ड क्वेश्चंस होंगे। ये है Unacademy की स्पेशल क्लास जो ऐप के ऊपर होती है और ये फ्री क्लासेस हैं, बस आपको कोड यूज़ करना है संदीप डबल वन, आप इन क्लासेस को एक्सेस कर पाएंगे। पहली बात। दूसरी बात, यूट्यूब पर कल हम सेशंस जो है यूट्यूब के थोड़े से ज़्यादा होंगे, इसीलिए ज़्यादा मतलब ड्यूरेशन में थोड़ा, तो आप अकॉर्डिंगली प्रिपेयर कर लीजिएगा अपना टाइम मैनेज करके। पूरा डेटा ओवर हो गया और डेटा का करना क्या है, पढ़ना है ना हमें, पढ़ाई के लिए तो देखो जितना पॉसिबल हो उतना आप एक्सपेंड करिए। जब तक आप अपना, आज पढ़ाई आपका काम है, कल को कोई आपका करियर जो भी आप अडॉप्ट करेंगे या आपका बिजनेस है, कुछ भी आपका पैशन है, जब आप उसको फॉलो करते हैं तो कोशिश करें कि उसके अंदर जो उसकी ग्रोथ वाली जो चीज़ें हैं उनमें कोई अड़चन ना आए, कभी भी उसको बियर मत करो आप, चाहे आपका नेट प्रॉफिट ज़ीरो हो जाए, आप जो भी अर्न कर रहे हैं वो आपके काम के अंदर फिर से आपको इन्वेस्ट करना पड़ रहा है, चाहे वो आप कर लीजिए, नेट प्रॉफिट ज़ीरो होना मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि जो आपका वर्क है, जो आपका काम है, उसके अंदर आप प्रॉपरली इन्वेस्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो आपको मल्टीफोल्ड ग्रोथ करके देगा। अभी आपका काम जैसे पढ़ाई है तो पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी चीज़ है उसमें कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना करो। अगर बहुत ही ज़्यादा सिचुएशन जो है वो टाइट नहीं है तब तक जितना पॉसिबल है, जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं उतना करना चाहिए। इन टर्म्स ऑफ अच्छा इंटरनेट होना चाहिए आपके पास, अच्छे आपके पास जो है, जो भी आप फ़ोन है या लैपटॉप है, अच्छी स्क्रीन होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक साल दो साल की तैयारी के चक्कर में अपनी आंखों को हमने इतना नुकसान कर दिया कि नहीं नहीं चलो ठीक है मैनेज कर लेंगे फ़ोन में ही, फ़ोन में ही, फ़ोन में ही। अगर आप एक लैपटॉप अफोर्ड कर सकते हैं यू मस्ट गेट इट, ठीक है। नहीं कर सकते हैं तो वो बात अलग है, फिर तो ठीक है, वो आपकी स्ट्रगल जर्नी है और डेफिनेटली वो भी अपने ही एक अलग रूप में फ्रूटफुल साबित होती है।
लेकिन अफोर्ड कर भी सकते हैं और कर नहीं रहे हैं तो गलत बात है, ठीक है। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि हाँ आप सब्सक्रिप्शन लो, आप इतने पैसे यहाँ खर्च करो, ये वाला कोर्स ले लो, ये वाला ले लो, उन चीज़ों के लिए मैं कभी ना फोर्स करता हूँ, ना मैं कभी फ्यूचर में भी करूँगा। I am just saying you one thing कि जो आपकी हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपके फ्यूचर के लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपकी स्टडीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, जो आपकी ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट है, उन चीज़ों में कभी आप ऐसा मत सोचें कि हाँ इतने इतने पैसे बचा लेते हैं। जितने एक्सपेंड कर सकते हैं हम और जितना यूज़फुल होगा हमारे लिए वो उतना करना चाहिए, क्योंकि पैसा कल को आ जाएगा, टाइम नहीं आएगा। जो आज का टाइम है वो दोबारा नहीं आएगा, पैसे फिर भी आ जाएंगे, तो उनमें आप ध्यान रखिए बस, ठीक है। बाकी कुछ भी ऐसा है जहाँ पर if I can be of any help for you तो please let me know, I will be always there for you, ठीक है। I will try my best. कुछ भी अगर ऐसा होता है आपकी पढ़ाई लिखाई में या आप जो करना चाहते हैं फ्यूचर में उसमें कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है, उसमें कुछ अड़चन आ रही है जिसमें I can be of any help, तो please let me know. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। और आप Unacademy के ऊपर अगर आपको लगता है कि जैसे जो भी एजुकेटर्स जब पढ़ाते हैं तो उसके अंदर अगर कुछ आपको मिसिंग लग रहा है या फिर कुछ भी ऐसा लग रहा है टीचिंग रेलिवेंट नहीं है वो जो चीज़ है, अगर you can report those thing, चाहे वो एकेडमिक से रिलेटेड हो, चाहे वो टीचर के बिहेवियर या जो भी वो लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं उनसे रिलेटेड हो, कैसा भी हो, तो you can report any inappropriate thing जो आपको लगता है कि वो गलत है, वो आप रिपोर्ट कर सकते हैं। Thank you so much. Civil 101 पर अगर आप नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं जिससे आपके पास इंपॉर्टेंट अपडेट और नोटिफिकेशन आ जाती है, और साथ ही साथ में आप अपने दोस्तों के साथ लाइक शेयर कर सकते हैं। Thank you, take care, bye bye.